योगाभ्यास और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि। लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। आत्मिक प्रगति का एक चरण योग और दूसरा तप है। योग भावात्मक और तप क्रियापरक है। एक को सूक्ष्म, दूसरे को स्थूल कह सकते हैं। मानवीय सत्ता चेतन आत्मा और जड़ शरीर के समन्वय से बनी है। उन दोनों को ही परिष्कृत करना पड़ता है। भावशुद्धि और क्रियाशुद्धि दोनों आवश्यक हैं। भावशुद्धि को योग और क्रियाशुद्धि को तप कहा जाता है। योग साधना से चरम लक्ष्य की प्राप्ति। योग का सामान्य अर्थ होता है जोड़ना। आत्मा को परमात्मा के साथ जोड़ देने की प्रक्रिया अध्यात्म भाषा में योग कहलाती है। इसे आरंभ करने के लिए जिन क्रियाकलापों को अपनाना पड़ता है उन्हें साधन कहते हैं। साधना अपने आप में एक छोटा उपकरण मात्र है। उसका महत्व इसलिए है कि वह साध्य को प्राप्त कराने में सहायता करती है। कई लोग साधन को ही साध्य समझ बैठते हैं और उन उपचारों को ही योग कहने लगते हैं जो साधना प्रयोजन में प्रयुक्त होता है। आत्मा को परमात्मा से मिला देने के लिए कुसंस्कारों से पीछा छुड़ाना पड़ता है और ईश्वरीय प्रेरणा का अनुगमन करते हुए अपनी अंतरंग और बहिरंग स्थिति को ऐसी बनानी पड़ती है जो ब्राह्मी कही जा सके। दूध और पानी एकरस होने से घुल सकते हैं, लेकिन लोहा और पानी का घुल सकना कठिन है। हम अपने भौतिकवादी स्तर से ऊंचे उठें और ईश्वरीय चेतना के अनुरूप अपनी क्रिया, विचारणा एवं आस्था को ढालें तो ईश्वर प्राप्ति का जीवन लक्ष्य पूरा हो सकता है। वियोग का अंत योग में होना चाहिए, यही ईश्वर की इच्छा है। बच्चा दिन भर खेलकूद और पढ़ने लिखने में संलग्न रहे, पर रात को घर लौट आए और माँ के पास सो जाए, ऐसी माता की इच्छा रहती है। परमात्मा भी अपने पुत्र आत्मा से ऐसी ही अपेक्षा करता है। उसकी इच्छा पूर्ण करने के लिए, अपना लक्ष्य पूरा करने के लिए हमें जो चेतनात्मक पुरुषार्थ करना पड़ता है, उसी का नाम योग साधना है। योग साधना में कई प्रकार के शारीरिक एवं मानसिक क्रियाकृत्य अपनाने पड़ते हैं। इनका उद्देश्य आत्मचेतना को परमात्मा चेतना से जोड़ने वाली बना स्थिति उत्पन्न करना है। यह तथ्य ध्यान में रखकर चला जाए तो ही लक्ष्य की प्राप्ति हो सकती है।
यदि चेतनात्मक परिष्कार के लिए प्रयत्न ना किया जाए और मात्र उन क्रियाकृत्यों को ही योगाभ्यास मान लिया जाए तो उस भ्रांति के कारण घोर परिश्रम करते रहने पर भी कोल्हू के बैल की तरह जहां के तहां बने रहना पड़ेगा। शारीरिक श्रम में आसन, प्राणायाम, बंध मुद्रा, व्रत, मौन, नेति धोती, वस्ति, वज्रोली, न्योली, कपालभाति, भूमि शयन, सर्दी गर्मी सहना, कीर्तन आदि कितने ही उपचार काम में लाए जाते हैं। इनका उद्देश्य स्वस्थता, समर्थता एवं पवित्रता उत्पन्न करना है, ताकि मल भारों से लदे व्यक्ति को आत्मिक प्रगति की लंबी मंजिल पार करने में सुविधा हो। इसी प्रकार मानसिक उपासनाओं में जप, ध्यान, नाद, एकाग्रता, तन्मयता, स्वाध्याय, सत्संग आदि साधनों का आश्रय लिया जाता है, ताकि चेतना को दिशा एवं प्रेरणा दी जा सके और उसे अपनी जीव ससीमता को ब्रह्म असीमता में घुला देने के लिए आवश्यक प्रकाश एवं प्रशिक्षण मिल सके। लक्ष्य विहीन साधना मनोरंजक भटकाव ही कहा जा सकता है। शारीरिक और मानसिक क्रियाकृत्यों को योगाभ्यास के आधार साधन मानना ही पर्याप्त है। उन कृत्यों को ही जादुई मान बैठना और उनकी प्रवीणता मिल जाने मात्र से लक्ष्य पूरा हो जाना मान लिया जाएगा तो यह विशुद्ध भ्रांति ही सिद्ध होगी। प्रयत्न यह होना चाहिए कि आत्मा को परमात्मा से जोड़ देने पर उपयुक्त भाव चेतना उत्पन्न की जा सके। महत्व तो इस भाव उभार का ही है। वह उभरेगा तो गाड़ी आगे चलेगी, अन्यथा तथा कथित योगाभ्यासों की हलचलें कुछ समय तक श्रम साधन में जितनी कुछ अनुभूति दे सकती हैं उसे देकर समाप्त हो जाएंगी। भावविहीन साधना से शरीर की स्वस्थता और मन की एकाग्रता भले ही कुछ सीमा तक बढ़ सके, किंतु आत्मिक प्रगति का लक्ष्य पूरा ना हो सकेगा। इसके लिए भावनाएं तरंगित करनी पड़ेंगी। भक्ति भावना शब्द का प्रयोग इसीलिए किया जाता है कि उसमें भावनाओं का तरंगित होना अनिवार्य रूप से आवश्यक है। इसके बिना सारे अभ्यास निष्प्राण ही बने रहेंगे। यही कारण है कि क्रियाकृत्यों को सब कुछ मानकर उन्हीं की प्रवीणता के लिए माथापच्ची करते रहने वाले व्यक्ति प्रायः निराश रहते और असफलता की शिकायत करते फिरते हैं। योग को चित्त वृत्ति का निरोध कहा गया है। चित्त की वृत्तियां प्रेम को वासना, तृष्णा, मोह, अहंता आदि भौतिक लिप्सा लालसाओं की पूर्ति को ही सुखद मानती हैं, उन्हीं की इच्छा करती हैं और उन्हीं में निरत रहती हैं।
पानी का स्वभाव नीचे की ओर गिरना है। इस पतनोन्मुख प्रवृत्ति को ऊर्ध्वगामी बनाने के लिए वैसा ही प्रयत्न करना पड़ता है, जैसे कुएँ से पानी खींचने तथा तालाब का पानी टंकी में चढ़ाने के लिए। मन को ढीला छोड़ देने से वह जन्म जन्मांतरों के संग्रहित एवं अभ्यस्त पशु प्रवृत्तियों के अस्तबल में अपने आप घुस जाएगा। घड़े के गिरते ही पानी नीचे की ओर बहने लगता है। चित्त का भी यही स्वभाव है। उसे उलटने का जो पुरुषार्थ करना पड़ता है, उसी को चित्त वृत्ति निरोध कहा जाएगा। महर्षि पतंजलि ने इसी प्रयास को योग कहा है। कई व्यक्ति चित्त वृत्तियों के निरोध की बात को नहीं समझते और मात्र चित्त निरोध को ही योग मान लेते हैं। उनका तात्पर्य एकाग्रता से होता है। एकाग्रता होना ही उनकी दृष्टि में योगाभ्यास की सफलता है और उसका ना होना असफलता। यह एक भ्रम है। एकाग्रता एक चीज है और एक धारा दूसरी है। एकाग्रता का अपना महत्व और अपना लाभ है। उसका औचित्य और उपयोग समझा जा सकता है, पर एकाग्रता को ही योग का, उपासना का आधार मान बैठना ही गलत है। एकाग्रता के भी स्तर हैं। मैस्मेरिज्म, हिप्नोटिज्म में भी एकाग्रता प्रयुक्त होती है और देव प्रतिमा के समक्ष होकर उनकी पूजा, आरती, स्तुति आदि से भी एकाग्रता का पाठ पढ़ा जा सकता है। पीछे यह बढ़ते बढ़ते उस स्थिति तक भी पहुँच सकती है जिसे तन्मयता, भाव समाधि, विचार शून्यता आदि का नाम दिया जा सके। एकाग्रता की स्थिति समय साध्य है। उसके लिए धैर्य और प्रयत्न पूर्वक बहुत समय तक अभ्यास करने होते हैं। यह स्थिति ना आए तो भी उतना हर्ज नहीं जितना समझा जाता है। आत्मिक प्रगति के लिए मन की दिशा और धारा बदल देने की आवश्यकता है। उतने भर से चित्तवृत्ति निरोध की योग की आवश्यकता पूरी होने लगती है। इसके लिए प्रेय की लिप्सा श्रेय की आकांक्षा में बदली जानी चाहिए। पेट प्रजनन भर के लिए जीने में संलग्न पशु स्तरीय प्रवृत्ति को बदलकर आत्मा को परमात्मा स्तर तक विकसित करने की देवस्तरीय प्रवृत्ति में प्रवेश करना होगा। आकांक्षाएँ बदल जाने से मन की विचारणा और शरीर की कार्य पद्धति में कायाकल्प प्रस्तुत हो जाएगा। प्रेय की निरर्थकता और श्रेय की सार्थकता में विश्वास बढ़ चले तो इसका प्रभाव कल्पना क्षेत्र तक सीमित न रहकर व्यावहारिक जीवन के हर क्षेत्र में प्रत्यक्ष दिखाई पड़ने लगेगा।
जीवन का लक्ष्य समझा जाना चाहिए और प्रगति की दिशा अपनाई जानी चाहिए। निरुद्देश्य जीने से हवा के साथ साथ उड़ते फिरने वाले पत्तों जैसी दुर्गति होती है। वे यत्र तत्र सर्वत्र भटकते भर हैं, पहुँचते कहीं नहीं, पाते कुछ नहीं। जीवन का सुनिश्चित लक्ष्य अपूर्णता को पूर्णता में विकसित करना, आत्मा को परमात्मा स्तर तक पहुंचाना ही है। उसे जितनी जल्दी समझा और अपनाया जा सके उतना ही उत्तम है। शरीर रक्षा और परिवार पोषण के लिए उपार्जन तथा व्यवस्था संबंधी कार्य भी किए जाने चाहिए, किंतु उतने भर में सीमित ना हो बैठा जाए। यह ध्यान पूरी गंभीरता पूर्वक रखा जाना चाहिए कि सुर दुर्लभ मनुष्य शरीर किसी विशेष उद्देश्य के लिए मिला है और उसे पूरा करने में ही दूरदर्शी बुद्धिमत्ता है। अंतःकरण में यह तथ्य निरंतर जागृत बना रहे तो समझना चाहिए कि उपयुक्त जीवन दिशा मिल गई और उसके प्रकाश में सद्भावनाएं अपनाने रहने तथा सत्प्रवृत्तियों में संलग्न रहने की धारा बह चलेगी। एक दिशा, एक लक्ष्य, एक आकांक्षा, एक प्रेरणा यदि निश्चित हो जाए तो फिर शरीर और मन को उसी ओर चल पड़ने की बात बन जाती है और धीरे धीरे चलते रहने पर भी देर सवेर में मनुष्य वहां जा पहुंचता है जहां पहुंचा देखकर उसका साथी चमत्कार हुआ या देवता का वरदान मिला मानने लगता है। आत्मा को परमात्मा से मिलाने वाली यही सड़क है। ध्येय की प्राप्ति को लक्ष्य मानकर चलने से चित्तवृत्तियों में पूर्व की अपेक्षा असाधारण परिवर्तन हो जाता है। निकृष्टता उत्कृष्टता की दिशा में उलट पड़ती है। इसी ऊर्ध्वगमन की को चित्तवृत्ति निरोध कहा जाता है। पतनोन्मुख पशु प्रवृत्तियां जब उत्थान की दिशा में देव प्रवृत्तियों का रूप बना लेती हैं तो उस स्थिति को योग स्थिति कह सकते हैं। यहाँ प्रश्न यह उठता है कि आत्मा को परमात्मा के साथ जुड़ने में क्या रुकावट है जिसके लिए यह योग साधना की आवश्यकता पड़ती है। तत्वदर्शियों ने इसके दो कारण बतलाए हैं। एक है उसका बद्ध होना तथा दूसरा है उसका विकृत होना। लोह के खनिज में लोहा होता है, किंतु वह लोहे के दूसरे टुकड़े के साथ तब तक नहीं जोड़ा जा सकता जब तक वह शुद्ध नहीं हो जाता। इसी प्रकार रस्सी का सिरा पकड़कर कोई भी ऊपर चढ़ सकता है, किंतु यदि वह व्यक्ति उसी रस्सी के सिरे से अपने आप को किसी नीचे की वस्तु से बांध ले तो बंधन खुले बिना वह चढ़ नहीं सकता।
जीव को योग स्थिति में जाने से जो विकृति और बंधन रोकते हैं, उनका स्वरूप समझना तथा उनके निवारण का ढंग भी योग के साधक को समझना चाहिए। जीवात्मा ईश्वर का अंश है। समुद्र की लहरों और सूर्य की किरणों से उसकी तुलना की गई है। इस भिन्नता को घटाकाश और मटाकाश के रूप में समझाया गया है। घटाकाश अर्थात घड़े के भीतर की सीमित पोल और मठाकाश अर्थात विशाल विश्व में फैली हुई पोल। घड़े के भीतर की पोल वस्तुतः ब्रह्मांड व्यापी पोल का ही एक अंश है। घड़े की परिधि से आवृत हो जाने के कारण उसकी स्वतंत्र सत्ता दिखाई पड़ती है, पर तात्विक दृष्टि से वह कुछ है नहीं। घड़े के आवरण ने ही यह पृथक रूप से देखने और सोचने का झंझट खड़ा कर दिया है। शांत समुद्र में लहरें नहीं उठती, पर विक्षुब्धता की स्थिति में वे अलग सी लगती हैं और उछलती दिखाई पड़ती हैं। सूर्य के तेजस की विस्तृत परिधि ही उसके किरण विस्तार की सीमा है। सूर्य सत्ता का जहाँ तक जिस स्तर का विस्तार है, वहाँ तक उसी स्तर की धूप का अस्तित्व दृष्टिगोचर होता है। इस प्रभा विस्तार की जो विभिन्न प्रकार की हलचलें हैं, उन्हीं को किरणें कहते हैं। किरणों का सात रंगों में अथवा अल्ट्रा वायलेट, एक्स, लेजर आदि में अलग से जाना माना जा सकता है, पर यह विभाजन सूर्य से भिन्न किसी पृथक सत्ता का भान नहीं करता। ऐसे ही उदाहरणों से जीवन और ईश्वर की एकता भिन्नता समझी जा सकती है। पानी में से असंख्य बुलबुले उठते, तैरते और फिर उसी में समा जाते हैं। विश्वव्यापी अग्नि तीली या लकड़ी में प्रकट और प्रत्यक्ष दिखाई पड़ती है। आग बुझ जाने से वह उसी मूल सत्ता में लय हो जाता है। इन उदाहरणों में भी जीव और ईश्वर की पृथकता एवं एकता का अनुमान लगाया जा सकता है। एक बड़ा ढेला फूटकर रजकण के रूप में बिखर जाता है। पानी ऊपर से गिरने पर जमीन से टकरा कर उसकी बूंदें अलग से छितराई हुई दिखती हैं। जीव और ईश्वर की पृथकता के संबंध में ऐसे ही उदाहरणों से वस्तु स्थिति समझी जा सकती है। सृष्टि के आरंभ में ब्रह्मा ने एको हम बहुस्यामि की इच्छा की और उसने अपने आप को टुकड़ों में बिखेर दिया। यह बिखराव प्रकृति के साथ संयुक्त हुआ और उसके साथ घुलकर अहंता का वातावरण आवरण अपने ऊपर लपेट लिया।
सूखी मिट्टी पर जब पानी पड़ता है तो वह गीली हो जाती है और उस पर काई तथा दूसरी वनस्पति जमने लगती है। ठीक इसी प्रकार आत्मा के अंश प्रकृति के साथ मिलकर आगे तीतर खावे बटेर बन जाते हैं। कच्ची धातुएं खदान से मिट्टी मिली स्थिति में निकलती हैं, पीछे उन्हें भट्टी में डालकर शुद्ध किया जाता है। जीव को मिट्टी मिला लोहा कहा जा सकता है, जिसमें प्रकृति और पुरुष दोनों का समन्वय है। जीव की मूल सत्ता ईश्वरीय है। चेतना का समुद्र इस विश्व में एक ही है, उससे भिन्न या प्रतिपक्षी दूसरी कोई सत्ता देवी देवताओं के या जीवों के रूप में कहीं नहीं है। तत्ववेत्ताओं ने जाना है, यहाँ केवल एक है, दूसरा नहीं। जीव की पृथकता प्रकृति के समन्वय से है। प्रकृति के तीन स्तर सत, रज, तम कहलाते हैं। इन्हीं तीनों को तीन परतें जीव के ऊपर चढ़ जाती हैं और ये तीन शरीर कहलाती हैं। स्थूल शरीर अर्थात हाड़ बांस की जन्मने मरने वाली काया, सूक्ष्म शरीर अर्थात बुद्धि संस्थान, सुख दुख, प्रिय अप्रिय, अपने वीराने का अंतर कराने वाली मस्तिष्कीय विचार विस्तार, कारण शरीर अर्थात मान्यताओं एवं भावनाओं का समुच्चय अंतरात्मा, जिसे अंतःकरण भी कहा जाता है। इन तीन शरीरों की यूं प्याज के छिलके, केले के तने या एक के ऊपर एक पहने हुए वस्त्रों से तुलना की जाती है, पर यह उपमा बहुत ही अधूरी है, कारण कि यह सब आवरण एक दूसरे के से पृथक हैं, जबकि शरीर एक दूसरे के साथ इस प्रकार घुले हुए हैं जैसे दूध में घी, सरसों में तेल। प्रयत्न पूर्वक इन्हें पृथक किया जा सकता है। मृत्यु के उपरांत स्थूल और सूक्ष्म शरीर का संबंध टूट जाता है। क्लोरोफॉर्म सूंघा देने या गहरी नींद आ जाने पर सूक्ष्म शरीर का चेतन भाग मूर्छित हो जाता है, अचेतन भर जगता है। समाधि अवस्था में सूक्ष्म शरीर को कारण से अलग किया जा सकता है और मुक्ति अवस्था में कारण शरीर का आवरण भी छूट जाता है और बूंद सागर में समा जाने की तरह आत्मा का लय परमात्मा में हो जाता है। इस प्रकार यह तीनों ही आवरण हटाए तथा मिटाए जा सकते हैं, पर सामान्य स्थिति में ये परस्पर घुले मिले रहते हैं क्रमशः। धन्यवाद।
योगाभ्यास और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि। लेखक परम पूज्य पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। ऑडियो टू। जीव की इन आवरणों में लिपटे रहने के कई तरह के, कई स्तर के सुख मिलते हैं, इसलिए वह इन्हें छोड़ना नहीं चाहता। फलतः बद्ध अवस्था में बना रहता है। स्थूल शरीर में कई प्रकार के वासनात्मक सुख हैं। सूक्ष्म शरीर में कल्पना लोक के मनोरम स्वप्न, विनोद, मनोरंजन, सफलता, पद, सम्मान, वैभव आदि के बुद्धि विलास के अनेकों साधन मौजूद हैं। कारण शरीर में अहंता की गहरी परत जमी है। मैं अत्यंत प्रिय है। इस मैं की परिधि में जितना क्षेत्र आता है वह मेरा बन जाता है, और जिस प्राणी या पदार्थ पर यह मेरापन आलोकित होता है वह भी प्रिय लगने लगता है। आकांक्षाओं की उमंग इसी केंद्र से उठती है। मान्यताओं की आस्था और संवेदनाओं की पुलकन खट्टी मिट्टी गुदगुदी तो है, पर कुल मिलाकर वह है मधुर। जीवन में प्रिय अप्रिय प्रसंग आते जाते रहते हैं, पर कुल मिलाकर स्थिति ऐसी है जिसके कारण इन तीनों शरीर आवरणों को छोड़ने का मन नहीं करता। फलतः जीव सत्ता का ऐसा सघन अस्तित्व बन जाता है जिसे स्वतंत्र भी कहा जा सकता है। दर्शन शास्त्र के सभी पक्षों में ईश्वर, जीव और प्रकृति, इन तीनों का अस्तित्व तो माना है, पर उनके पारस्परिक संबंधों के बारे में अपने अपने विचार भिन्न रूप से व्यक्त किए हैं। त्रैत, द्वैत और अद्वैत मान्यताओं में इसी प्रकार का मतभेद है। त्रैतवादी कहते हैं ईश्वर, जीव, प्रकृति की तीनों सत्ताएं अनादि एवं स्वतंत्र हैं, उनका सह अस्तित्व भर है। द्वैतवादी ब्रह्म और माया यानी कि पुरुष और प्रकृति की दो सत्ताएं मानते हैं। उनकी दृष्टि में जीव का इन दोनों का समन्वय ऐसा ही है जैसे दिन और रात के मिलन से उत्पन्न हुआ संध्या काल। अद्वैत मत में एक ही ब्रह्म चेतना की सत्ता को जड़ और चेतन के रूप में माना गया है। प्रकृति ब्रह्म का विकार है और यहाँ जो कुछ दिख भास रहा है वह बुद्धि विपर्य का ऐसा ही जादू है जैसा इंद्रधनुष का अथवा स्वप्न संसार का देखना। इस स्थिति को भ्रांति अथवा माया कहा गया है।
इन्हें नाम कुछ भी दिया जाए और इनकी दार्शनिक व्याख्याएं चाहे जितनी ढंग से की जाए, किंतु यह तथ्य अपरिवर्तित ही रहता है। इस मनुष्य को विवशता से ऊपर उठने तथा चरम लक्ष्य की ओर बढ़ने के लिए हर स्तर पर प्रयास करना ही चाहिए। योग का साधक यही करता है। योगी अपने स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर तथा कारण शरीर तीनों को ही अवांछनीयताओं से मुक्त करके वांछनीयताओं से युक्त करने का प्रयास करता है। उसके लिए तीनों शरीरों के पूर्व संस्कार को साधना अभ्यास द्वारा छुड़ाकर उन्हें अपने नियंत्रण में लेकर सही दिशा में नियोजित करता है। इस दृष्टि से योग साधना में एक पक्षीय क्रियाकांडों तक न सीमित रहकर क्रिया विचारणा और भावना का समुचित समावेश करता है। हमें योग स्थिति से वंचित रखने वाली हमारी पराधीनता मात्र चिर संचित संस्कारों की है, जो स्वभाव बनकर हमारे चिंतन एवं कर्म को अपने ढर्रे पर चलाती हैं, अपनी लाठी से हाँकती हैं। शरीर को यह पराधीनता वासना के बंधन में बांधकर बेतरह घसीटती है, उसका स्वास्थ्य चौपट करती हैं, दीर्घ जीवन से वंचित करती हैं और सत्कर्म निरत रहकर समृद्धियां, सफलताएं प्राप्त करने के स्थान पर ऐसा कुछ करते रहने लगती हैं जिसके कारण रुग्णता, निंदा, असफलता, दरिद्रता, कुरूपता जैसी विपन्नताएं ही आए दिन सामने खड़ी रहती हैं। विवेक कई बार सोचता है कि अपनी गतिविधियों में अमुक प्रकार का परिवर्तन करना चाहिए, किंतु औचित्य समझते हुए भी वैसा कुछ बन नहीं पड़ता। आदतें इतनी जबरदस्त सिद्ध होती हैं कि उपयोगी सुधार के मंसूबे एक कोने में रह जाते हैं और आदतें अपनी बेढंगी राह पर शरीर को घसीटती चली जाती हैं और वे काम कराती हैं जिनके लिए पीछे पश्चाताप ही करना शेष रह जाता है। यदि आदतें शरीर का संचालन ना करें, विवेक के हाथ से नियंत्रण संचालन किया जाने लगे तो स्वास्थ्य, सौंदर्य, दीर्घ जीवन जैसी उपलब्धियां तो अति साधारण हैं। समर्थ कायास के अभीष्ट प्रयोजन में आश्चर्यजनक सफलताएं देने वाले पराक्रम पुरुषार्थ का अभिनय स्रोत खुल सकता है और उसके फलस्वरूप जो जीवन लाभ मिल सकता है उसकी कल्पना मात्र से आंखें चमकने लगती हैं। दुर्बल शरीर इंद्रिय सुख की लिप्सा भर में लगा रहता है।
साधन उपस्थित होने पर भी वह उनका समुचित आनंद नहीं ले सकता। भोजन का आनंद कड़ाके की भूख लगने वाले को ही मिल सकता है। रति क्रीड़ा एवं गहरी निद्रा का लाभ शरीर पर नियंत्रण रखने वाले ही भोगते हैं। आलस्य प्रमाद को भगाकर व्यवस्थित दिनचर्या बनाना और उस पर निष्ठापूर्वक आरूढ़ रहना सफलताओं का प्रधान आधार माना गया है। शरीर भौतिक पदार्थों से बना है, भौतिक जगत से सीधा संबंध उसी का है। समर्थ शरीर ही भौतिक उपलब्धियों का केंद्र होता है। अपनी शारीरिक क्षमताओं का उपयोग भौतिक की तरह आत्मिक प्रगति में भी आवश्यक है। इसीलिए योग साधना में शरीर को स्वस्थ तथा आत्मनियंत्रित बनाने के लिए अनेक साधनाओं का उल्लेख मिलता है। शरीर क्षेत्र की साधनाएं चाहे हठ योग सम्मत हो, चाहे कर्मयोग सम्मत, उनका उद्देश्य शरीर को आत्मनियंत्रित बनाकर सही उद्देश्य की ओर नियोजित करने की स्थिति तक पहुंचाना ही है। शरीरगत चमत्कारों की दृष्टि से उन्हें अपने लक्ष्य से भटक जाना ही कहा जाता है। यह तो एक पक्ष हुआ, योगी को तो अन्य पक्षों पर भी समान रूप से ध्यान देना होता है। सूक्ष्म शरीर के क्षेत्र में हमारा चिंतन उस ढर्रे में ढला हुआ होता है जिसकी प्रतिक्रिया ही हमें अर्ध विक्षिप्त स्तर का बनाती हुई रहती है। कितने प्रकार की सनकें, कितने वहम, कितने भ्रम मस्तिष्क में लदे होते हैं। यदि उन्हें ठीक तरह समझा जाए तो प्रतीत होगा कि विवेकवान व्यक्ति की तुलना में चालू आदमी निसंदेह अधपगला होता है। लोक प्रवाह का संशोधन करने अवतारी सत्ताएं उतरती हैं, उनके चले जाने के बाद फिर विकृतियां भरने लगती हैं और सामाजिक प्रचलनों में गंदे वाले जैसी गंदगी भरती चली जाती है। जन मान्यताएं लोगों के प्रचलित ढर्रे ही अपने को सुहाने लगते हैं। कुरीतियों, मूढ़ मान्यताओं, अंधविश्वासों के सहारे न जाने कितनी उपहासास्पद भ्रांतियां मस्तिष्क में जड़ जमा कर बैठ जाती हैं। लोगों में प्रचलित भ्रष्टाचार अपने को ही ललचा लेता है। विकृत चिंतन के कारण मनुष्य न सोचने योग्य सोचता है और बाल बुद्धि की योजनाएं बनाकर उनमें बहुमूल्य विचार शक्ति को नष्ट करता रहता है। चिंता, निराशा, खीज, आवेश, उत्तेजना, निष्ठुरता, घबराहट, कायरता, कृपणता, ईर्ष्या, द्वेष, आत्महीनता, उद्दंडता जैसे अनेकों मानसिक रोग मस्तिष्क को घेरे रहते हैं और सौ रोगों से ग्रसित शरीर की जो दुर्गति होती है, वैसा ही वे मनोविकार विचार संस्थान को सूक्ष्म शरीर को बनाए रहते हैं।
यह मनोगत कुसंस्कारों की, चिंतन विकृतियों की पराधीनता है, जिसके कारण हर दृष्टि से अद्भुत विचारणा सर्वनाश के गर्त में गिरती और नष्ट होती रहती है। यदि कुसंस्कारों के बंधनों से मस्तिष्क को छुटकारा मिल सके तो प्रसुप्त चिंतन तंत्र का सुव्यवस्थित सदुपयोग करके कोई भी व्यक्ति विद्वान, वैज्ञानिक, कलाकार, दूरदर्शी, मनीषी बन सकता है। विचारणा को सन्मार्गगामी बना सकने वाले व्यक्ति सामान्य साधनों के बल पर सामान्य परिस्थितियों में रहते हुए व्यक्तित्व को परिष्कृत ढांचे में ढाल सकते हैं और महामानवों की श्रेणी में गिने जा सकने की स्थिति में सरलतापूर्वक जा पहुँचते हैं। ऐतिहासिक महापुरुषों के जीवन तत्व का विश्लेषण करने पर विशेषता एक ही दिखाई पड़ती है कि उन्होंने अपने चिंतन तंत्र को व्यवस्थित किया, अभ्यस्त विचार पद्धति को नए सिरे से पर्यवेक्षण किया, अनौचित्य को साहसपूर्वक सुधारा और विवेक का आश्रय लेकर विचारणा को उच्च स्तरीय बनाया। लोक प्रवाह के विपरीत आदर्शवादी मौलिकता अपनाई, फलस्वरूप उनका चिंतनात्मक कायाकल्प हो गया। आरंभ में ऐसे लोगों का मखौल बनता और विरोध होता है, पर जब वे अपनी निष्ठा का परिचय देते हैं तब दुनिया उनके चरणों में झुक जाती है और सिर आंखों पर बिठाकर भाव भरी श्रद्धांजलि समर्पित करती है। परिष्कृत सूक्ष्म शरीर चिंतन की उत्कृष्टता के कारण स्वयं हर घड़ी सदा संतुष्ट, उल्लसित एवं प्रफुल्लित बना रहता है। अवांछनीय मानसिक भार से छुटकारा पाने के कारण उसकी सूझबूझ दूरदर्शी, तत्वदर्शी बन जाती है और उसका लाभ न केवल संपर्क क्षेत्र को वरन समस्त संसार को मिलता है। मस्तिष्क का कुल मिलाकर प्रायः सात प्रतिशत भाग काम में आता है, शेष तिरानवे प्रतिशत प्रसुप्त स्थिति में पड़ा रहता है। उसे जागृत करना अपने भीतर की असंख्यों अतीन्द्रिय क्षमताओं का विकास कर लेना है। मस्तिष्क की तुलना का चमत्कारी सूक्ष्म यंत्र इस संसार में और कोई नहीं है। इसे यदि प्रयत्न पूर्वक समझ सूक्ष्म बना लिया जाए तो कालिदास जैसे मंद बुद्धि भी मूर्धन्य विद्वान बन सकते हैं।
चमत्कारी सिद्धियों के नाम से कितने ही विशिष्ट कौशल कई सिद्ध पुरुषों में यदा कदा देखे जाते हैं। यह और कुछ नहीं, जादू की पिटारी इस मस्तिष्कीय चेतना की फुलझड़ियां मात्र हैं। इंद्रिय शक्ति से, मनः शक्ति से हम परिचित हैं, इसलिए उसके द्वारा दैनिक जीवन में प्रसुप्त होते रहने वाले चमत्कारों को सामान्य माना जाता है। अचेतन अविज्ञात है, इसलिए उसकी जागृत अतीन्द्रिय शक्ति अद्भुत अलौकिक लगती है, पर वस्तुतः चमत्कार जैसी कोई चीज इस संसार में है नहीं। जो कुछ है प्रकृति व्यवस्था के पूर्वतया अनुकरणीय है। चमत्कारी सिद्धियां भी प्रसुप्त अतीन्द्रिय क्षमता का ऐसा जागरण है जो आमतौर से देखा सुना नहीं जाता। ऐसे तो नए आविष्कार भी कुछ दिन तक चमत्कार ही कहे जाते हैं। तीसरा आधार कारण शरीर की चेतना की आस्थाएं सुधर जाने से मनुष्य महात्मा, देवात्मा एवं परमात्मा बन सकता है। यह वह ध्रुव केंद्र है जहां आत्मा और परमात्मा का पारस्परिक पतला सा संबंध सूत्र जुड़ा हुआ है। उसे तनिक सा और परिष्कृत कर लिया जाए तो ब्राह्मी चेतना का जीव चेतना विशिष्ट संबंध स्थापित कर सकता है और ऐसे आदान प्रदान का पथ प्रशस्त कर सकता है जिसके आधार पर नर में नारायण का अवतरण प्रत्यक्ष देखा जा सके। ऐसी स्थिति में पहुंची हुई आत्माओं की देव संज्ञा होती है। देवताओं की अलौकिकता कथा पुराणों में भरी पड़ी है, उन्हें इन देव पुरुषों में प्रत्यक्ष देखा जा सकता है। इस स्तर को पाने के लिए योग साधक को चिंतन तथा भावना परक साधनाएं करनी पड़ती हैं। मनुष्य की विचार क्षमता और भाव क्षमता स्थूल क्षमता की अपेक्षा कई गुनी अधिक महत्वपूर्ण है। उनकी दिशा अधोगामी आकर्षणों से हटाकर उच्च स्तरीय उद्देश्यों के साथ जोड़ना योगी की कुशलता और साधना की प्रखरता पर निर्भर करती है। इसके लिए अनेक चिंतन तथा अनुभूति परक ध्यान साधनाएं की जाती हैं। उनके सहारे जीव अपने को संसारी न समझकर ईश्वर का अंश प्रतिनिधि मानने समझने लगता है। यह एकता की अनुभूति उसका चिंतन योग साधना का महत्वपूर्ण अंग है। इस प्रकार की साधना के साधक के विचार और भावना क्षेत्र में क्रांतिकारी मोड़ आ जाता है। यह समझने लगता है कि हम विश्व चेतना के एक अंश मात्र हैं।
समष्टि ही आधारभूत सत्ता है, हम उसकी छोटी चिंगारी भर हैं। एकता को शाश्वत समझा जाए, पृथकता को कृत्रिम। सब में अपने को और अपने को सब में समाया हुआ देखा, समझा और माना जाए। सबके हित में अपना हित सोचा जाए, सबके दुख में अपना दुख माना जाए, सबके सुख में अपना सुख। सबका उत्थान अपना उत्थान, सबका पतन अपना पतन। यह मानकर चलने से सीमित परिधि में सुखी होने की क्षुद्रता घटती है और व्यापक क्षेत्र में सुख समृद्धि की योजना सामने आती है। धन्यवाद। क्रमशः। योगाभ्यास और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि। लेखक परम पूज्य पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। ऑडियो थ्री। सीमा संकीर्णता को अवास्तविक मानने से व्यक्तिवाद पर अवलंबित स्वार्थपरता घटती चली जाती है। अपने को बड़ी मशीन का एक छोटा पुर्जा भर समझने से यह बात ध्यान में रहती है कि उसकी निजी उपयोगिता भी पूरी मशीन का अंग बनकर रहने में ही है। अलग निकालकर अलग से अलग बड़प्पन और सुखोपभोग की बात सोची जाएगी तो यह पृथकता अपनाकर कुछ लाभ नहीं उठाया जा सकेगा, हानि ही होगी। घड़ी से अलग निकालकर एक पुर्जा बाजार में बिकने चला जाए तो उसे कोई वो कौड़ी का ना पूछेगा और मिलने पर उपेक्षा ही इधर उधर पटक देगा। पर यदि वह पूरी घड़ी के साथ ही हो तो घड़ी को मिलने वाले सम्मान में वह भी समान रूप से भागीदार बना रहेगा। पृथकतावादी स्वार्थपरता पर अंकुश लगाने और समूहवादी गतिविधियां अपनाने में यह एकता का दर्शन बहुत काम करता है। अपनापन ही प्यारा लगता है। यह आत्मीयता जिस पदार्थ अथवा प्राणी के साथ जुड़ जाती है वही आत्मीय परम प्रिय लगने लगता है। अपनेपन का दायरा छोटा हो तो मात्र शरीर की, या बहुत हुआ तो परिवार की सुख सुविधा सोची जाती रहेगी। वह थोड़ा सा क्षेत्र ही अपना प्रतीत होगा और उतने तक ही प्रिय लगने की परिधि सीमित बनकर रह जाएगी। यह क्षेत्र जितना अधिक बढ़ेगा उतनी ही प्रियता की परिधि विस्तृत होती चली जाएगी। सभी अपने लगेंगे तो अपना परिवार अत्यंत सुविस्तृत बन जाएगा। प्रिय पात्रों की मात्रा जितनी ही बढ़ती है उतनी ही सुख संतोष मिलता है। यदि व्यापक क्षेत्र में आत्मीयता विस्तृत करती जाए तो अपनेपन का प्रकाश बढ़ता जाएगा और उस सारे क्षेत्र का वैभव परम प्रिय लगने लगेगा। उन्नति में, वृद्धि और विस्तार में हर किसी को गर्व गौरव अनुभव होता है। बड़े उत्तरदायित्व समझना ही बड़प्पन का चिन्ह है।
यह अनुभूतियां उन्हें सहज ही मिल सकती हैं जो सीमा बंधनों की तुच्छता को निरस्त करके समष्टि के साथ जुड़े हुए कर्तव्यों का पालन करने के लिए कटिबद्ध होता है। एकता का दूसरा निष्कर्ष यह निकलता है कि अंशी के सारे गुण सूक्ष्म रूप से अंश में विद्यमान रहते हैं। अस्तु, परमात्मा की समस्त विशेषताएं तथा संभावनाएं आत्मा में विद्यमान हैं और उन्हें विकसित करने से साधन जुटाकर उच्चतम स्तर तक पहुंचाया जा सकता है। चिंगारी में वे सभी संभावनाएं मौजूद रहती हैं जो दावानल में पाई जाती हैं। विशाल वृक्ष का सारा ढांचा बीज के भीतर मौजूद है। प्राणी की आकृति और प्रकृति का अधिकांश स्वरूप उस नन्हे से शुक्राणु में पूरी तरह मौजूद रहता है जो आंखों से दिखाई तक नहीं देता। ब्रह्मांड के ग्रह नक्षत्र जिस नीति रीति पर अपना क्रियाकलाप कर रहे हैं, उसी का अनुकरण सौर मंडल करता है और उसी लकीर पर अणु परमाणुओं के परिभ्रमण प्रयास चलते हैं। छोटे से परमाणु के भीतर एक पूरे सौर मंडल का नक्शा देखा जा सकता है। एटम के भीतर काम कर रहे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन आदि की भ्रमण गतिविधियां तथा कक्षाएं लगभग वैसी ही हैं जैसी कि सौर मंडल के ग्रह उपग्रहों की। इस तथ्य को समझ लेने के उपरांत यह स्पष्ट हो जाता है कि जीव की मूल सत्ता गुणों की दृष्टि से ईश्वर के समतुल्य ही है। इस संभावना को विकसित करना मनुष्य जीवन में ही संभव हो सकता है। अस्तु, उच्च पद प्रदान करने में नियोजित की जाने वाली प्रतियोगिताओं की तरह ही अपना मनुष्य जीवन मिला हुआ है। परीक्षा में भाग लेने का अवसर जिन्हें मिला है, वे अपनी प्रतिभा और पुरुषार्थ परायणता का परिचय देकर उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र प्राप्त करते और प्रतियोगिता जीतकर उच्च पद प्राप्त करते हैं। ऐसा ही अवसर मनुष्य जीवन के रूप में भी मिला है। उसकी सार्थकता इसमें है कि अपने छोटे से जीवात्मा स्तर को विकसित करके महात्मा देवात्मा की कक्षाएं पार करते हुए परम आत्मा उत्कृष्टता आत्मा बनने की पूर्णता का लक्ष्य प्राप्त करे। उत्कृष्ट चिंतन और आदर्श कर्तव्य की उदात्त रीति नीति अपनाने वाले ही इस महान जीवन लक्ष्य को प्राप्त करते देखे जाते हैं। मनुष्य जीवन भगवान का प्राणी को दिया गया सबसे बहुमूल्य उपहार है। इससे अधिक महत्वपूर्ण चेतन संरचना उसके भंडार में और कोई नहीं है।
इसे अनुपम और अद्भुत कह सकते हैं। बोलना, सोचना, शिक्षा, कला, आजीविका उपार्जन, भोजन, निश्चिंतता, वस्त्र, निवास, चिकित्सा, वाहन, परिवार, समाज, शासन, कृषि, पशुपालन, वैज्ञानिक उपकरण एवं अनेकानेक सुख सुविधाओं की सुविधा सृष्टि के अन्य किसी प्राणी को प्राप्त नहीं है। यहाँ यह प्रश्न उठता है कि सभी प्राणी ईश्वर के पुत्र हैं। एक समदर्शी पिता को अपनी संतानों के साथ समान व्यवहार करना चाहिए और समान अनुदान देने चाहिए। फिर ऐसा क्यों हुआ कि मनुष्य को ही इतना अधिक दिया गया और अन्य प्राणी इससे वंचित रह गए? यदि यह सब विभूतियां मात्र मौज मजा करने के लिए ही मनुष्य को मिली होती तो निश्चय ही इसे अन्याय और पक्षपात कहा जाता। किंतु परमात्मा ना तो ऐसा है और ना ऐसी नीति अपना सकता है जो उसके महान गौरव पर उंगली उठाने का अवसर देती हो। मनुष्य को अधिक विश्वस्त, अधिक प्रामाणिक और अधिक समझदार बड़ा पुत्र माना गया है और उसके हाथ में वे अतिरिक्त साधन सौंपे गए हैं जिसके सहारे वह ईश्वर के इस सुरम्य उद्यान संसार को अधिक सुंदर, अधिक सुविकसित और अधिक सुसंपन्न और अधिक सुसंस्कृत बना सके। खजांची के पास ढेरों सरकारी रुपया रहता है। शस्त्र भंडार का स्टोर कीपर सेना के हथियार और गोला बारूद अपने ताले में रखता है। मिनिस्टरों को अनेक सुविधा साधन एवं अधिकार मिले होते हैं। यह सब विशुद्ध रूप से अमानतें हैं। इन्हें निजी लाभ के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। खजांची, स्टोर कीपर, मिनिस्टर आदि यदि अपने अधिकार की वस्तुओं को निजी उपयोग में खर्च करने लगे तो यह उनका अपराध माना जाएगा और दंड मिलेगा। ठीक इसी प्रकार मनुष्य को जो मिला है वह संसार को अधिक सुखी, समुन्नत बनाने के लिए मिली हुई धरोहर के रूप में है। उसमें से औसत नागरिक के स्तर का निर्वाह भर अपने उपयोग में लिया जा सकता है। इसके अतिरिक्त समय, श्रम, ज्ञान, धन, पद, प्रभाव आदि के रूप में जो वैभव मिला है उसका जितना अंश शेष रह जाता है उसे लोक मंगल के लिए नियोजित किए रहना मनुष्य जीवन का दूसरा प्रयोजन है। पूर्णता प्राप्ति की दिशा में अग्रसर होते हुए अनुकरणीय, आदर्श एवं पवित्रतम देव जीवन जिया जाए और शारीरिक, मानसिक एवं भौतिक उपलब्धियों में से न्यूनतम अंश अपने लिए लेकर शेष का परमार्थ प्रयोजनों में उपयोग किया जाना चाहिए। ईश्वर प्रदत्त सुर दुर्लभ मानव जीवन के अगम्य अवसर का श्रेष्ठतम उपयोग यही है। राजघरानों में यह प्रथा थी कि बड़े बेटे को राजगद्दी पर बिठाया जाता था और वह युवराज ही समयानुसार पिता के सारे उत्तरदायित्वों को वहन करता था। छोटे भाई बहनों की सुव्यवस्था का भार भी उसी के कंधे पर रहता था। समझा जाना चाहिए कि राजाधिराज परमेश्वर का ज्येष्ठ पुत्र युवराज मनुष्य है। उसे अन्य जीवधारियों की तुलना में जितना कुछ अधिक मिला है, वह सब विशेष उद्देश्य के लिए है। उसे विलासिता, संग्रह, अहंकार के उद्धत प्रदर्शन एवं औलाद के लिए मुफ्त का धन छोड़ जाने जैसे हेय प्रयोजनों में खर्च नहीं किया जाना चाहिए। अमानत को, धरोहर को उसी प्रयोजन में लगाया जाना चाहिए जिसके लिए वह मिली है। शरीर और मन जीवन रूपी रथ के दो पहिए, दो घोड़े हैं। इन्हें काम करने में दो हाथ आगे बढ़ने के दो पैरों से उपमा दी जा सकती है। अंतःकरण की आस्था एवं आकांक्षा के अनुरूप यह दोनों ही स्वामी भक्त सेवक सदा कार्य करने के लिए तत्पर रहते हैं। शरीर की अपनी स्वतंत्र कोई सत्ता या इच्छा नहीं, यह तो जड़ है। इंद्रियां भी जड़ पंच तत्वों से बनी हैं। अंतःकरण में जैसी उमंगें उठती हैं, उसी दिशा में शरीर की क्रियाशीलता चल पड़ती है। इसी प्रकार मन भी अपनी मर्जी के कुछ नहीं करता। उसमें सोचने का गुण तो है, पर क्या सोचना चाहिए यह निर्धारण करना अंतःकरण का काम है। सज्जनों का चिंतन एवं कर्तव्य एक तरफ का होता है और दुर्जनों का दूसरी तरफ का। इसमें दोनों के शरीर और मन सर्वथा निर्दोष होते हैं। अंतः प्रेरणा का निर्देशन बजाते रहना भर उनका काम है। इसलिए शरीर को दुष्कर्म करने या मन को दुर्बुद्ध ग्रस्त होने का जो दोष दिया जाता है वह अवास्तविक है। इन दोनों वाहनों को प्रेरणा एवं दिशा देने का काम अंतःकरण रूपी सारथी का है। शरीर में क्रिया, मन में विचारणा और अंतरात्मा में भावना काम करती है। भावनाओं को ही श्रद्धा, आस्था, निष्ठा, मान्यता आदि के नाम से जाना जाता है। इन्हीं सब के समन्वय से आकांक्षा उभरती है और फिर उसी की निर्देशित दिशा में शरीर और मन के सेवक काम करने के लिए कटिबद्ध हो जाते हैं। आत्मज्ञान का अर्थ है अंतरात्मा के गहन स्तर में यह अनुभूति एवं आस्था उत्पन्न करता रहे कि हम सत, चित्त, आनंद, परमात्म सत्ता के अविच्छिन्न अंग हैं।
हमें पूर्णता प्राप्ति के लिए श्रेष्ठतम जीवन क्रम अपनाना है और जो उपलब्ध है उसे लोकहित के लिए प्रयुक्त करना है। आत्मज्ञान की भूमिका में जगा हुआ जीवात्मा संकीर्ण स्वार्थपरता की परिधि को लांघ कर सब में अपने को और अपने में सबको देखता है। इसलिए उसके सामने व्यक्तिवादी आपाधापी फटकने भी नहीं पाती। जो सोचता और करता है उसमें व्यापकता होती है और कहना ना होगा कि आत्मबोध से लाभान्वित आत्माओं को प्रत्येक विचारणा और प्रत्येक क्रिया पद्धति में मात्र आदर्शवादिता ही उभरती छलकती दिखाई पड़ती है। ऐसे लोग अभावग्रस्त और संकटग्रस्त हो सकते हैं, पर अंतःकरण में उन्हें असीम आनंद और संतोष की अनुभूति हर घड़ी होती रहती है। भगवान बुद्ध को जिस दिन आत्मज्ञान हुआ उसी दिन से दिव्य मानव बन गए। जिस वटवृक्ष के नीचे उन्हें आत्मबोध हुआ था उसकी टहनियां काट काट कर उनके अनुयायी अपने अपने क्षेत्र में ले गए और वहां उसकी मूर्तिमान देवता के रूप में स्थापना की। इसका तात्पर्य है बुद्ध को सामान्य राजकुमार से भगवान बना देने का श्रेय उस आंतरिक जागरण को ही दिया गया जिसे आत्मबोध के रूप में पुकारते हैं। यह उपलब्धि जिससे भी मिल सकेगी वह उसी मार्ग पर चलने वाला और वैसा ही सत्परिणाम प्राप्त करने का अधिकारी माना जाएगा। धन्यवाद। क्रमशः।
योग साधना और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि। ऑडियो फोर। योग साधना में केवल चिंतन तक ही सीमित नहीं रहा जा सकता। भाव संस्थान में उभार आए बिना योग अधूरा ही रह जाता है। भाव प्रखरता जितनी तीव्र होगी, योग की सफलता भी उतने ही अंशों में बढ़ती चली जाएगी। जो साधनाएं सहज क्रम में कठिन और श्रम साध्य लगती हैं, वही भाव जागरण होते ही आनंददायक और स्वाभाविक हो जाती हैं। उसमें अपने ईश्वर से मिलन का रस मिल जाता है। मनुष्यों में भी जब मिलते हैं तो भाव विभोर हो जाते हैं और आनंदातिरेक का अनुभव करते हैं। भाव भरी पुलकन केवल विश्वस्त, परम प्रिय एवं आत्मियों के मिलने पर ही उभरती है। इसलिए भगवान के प्रति अत्यंत उच्च स्तरीय मान्यताएं एवं भावनाएं रखकर पुलकन भरे मिलन का एक दूसरे में आत्मसात हो जाने की गहन आस्था की अनुभूति को भक्ति योग कहते हैं। लय योग इसी को कहते हैं।
आत्मसमर्पण तादात्म्य भी इसी का नाम है। जीवन मुक्ति का वर्णन करते हुए सालोक्य, सामीप्य, सारूप्य और सायुज्य के चार भेदों में इसी स्थिति का विवेचन किया गया है। द्वैत को मिटाकर अद्वैत की अनुभूति, नदी का समुद्र में मिलन, अग्नि में आहुति द्रव्य, दीपक पर पतंगों का जलना जैसे उदाहरण देकर इसी भाव स्तर का स्वरूप समझाया जाता है। गोपियों का कृष्ण की वंशी ध्वनि पर थिरकने वाले रास नृत्य में इंद्रिय समूह एवं चिंतन धाराओं का पर ब्रह्म के उदात्त संकेतों का अनुगमन ही है। मैं और तू में से एक को मिटा देने की बात सूफी संत और भक्त योगी एक स्वर से कहते रहे हैं। मैं मिटता है तो तू रह जाता है। मेरा मुझको कुछ नहीं, जो कुछ है सो तौर। अपनी खुदी मिटा दे, तेरा खुदा मिलेगा की अनुभूति ही भक्त योग में होती है। इसी तथ्य को थोड़े से शब्दों को उलट पुलट में दूसरी तरह भी कहा जा सकता है। अयमात्मा ब्रह्म प्रज्ञानम ब्रह्म तत्वमसि सच्चिदानंदोहम शिवोहम की मान्यता में तो मिट जाता है और मैं रह जाता है। दोनों ही स्थितियों में एकता, एक रूपता, एक सत्ता का प्रतिपादन है। भक्त और भगवान के एक बन जाने की बात है। अयमात्मा ब्रह्म का आत्मा निकृष्ट नर पशु नहीं होता, वरन उसकी क्रिया विचारणा एवं आकांक्षा ठीक वैसी ही होती है जैसी परमेश्वर की। इससे नीची स्थिति में शिवो हम की बात कहाँ बनती है? परमात्मा स्तर पर पहुँचा हुआ आत्मा अपनी अहंता को पूरी तरह खो चुका होता है। उसके साथ जुड़े हुए संकीर्ण स्वार्थपरता के सारे बंधन भी समाप्त हो जाते हैं। ऐसा मनुष्य लोभ, मोह के बंधनों से विरक्त होकर वैरागी जीवन जीता है और उच्च स्तरीय प्रेरणाओं को ईश्वर के संकेत मानकर उनका अनुगमन करता है। इसके लिए मात्र मस्तिष्क द्वारा संभव होने वाले ध्यान चिंतन से काम नहीं चलता, वरन परमात्मा के साथ एकाकार होने के भावोन्माद को जगाना पड़ता है। मीरा, चैतन्य, रामकृष्ण, परमहंस आदि में यह उन्माद मुखरित हो उठा था। ऋषियों में, तत्वदर्शी मनुष्यों में यह सौम्य शांत रस बनकर रचनात्मक प्रयोजनों में लगा रहता है।
आवश्यकता पड़ने पर वह बुद्ध और गांधी की तरह सामयिक समस्याओं के समाधान में अवतारी महामानवों की भूमिका भी संपन्न करता है। इस स्थिति को प्राप्त करने के लिए भक्ति का भाव उन्माद उभारने वाले साधक भी देखे गए हैं। दूसरे, अत्यंत शांतिपूर्वक हिमालय में अपनी काया को गलाकर हिमरूप बना देने जैसी अनुभूतियों से भी काम चला लेते हैं। तात्पर्य द्वैत को मिटा देने से है। आत्मा और परमात्मा की एकता की भावना जिस भी प्रक्रिया द्वारा संपन्न की जाए, वे सभी भक्ति योग के लय योग के अंतर्गत गिनी जाएगी। तपश्चर्या का तत्व ज्ञान। ब्रह्म विद्या के, अध्यात्म विद्या के दो भाग हैं, एक आस्था पक्ष, दूसरा क्रिया पक्ष। आस्था पक्ष में चिंतन क्षेत्र को प्रभावित करने वाले समस्त विस्तार को संकलित किया गया है। वेद शास्त्र, उपनिषद, दर्शन, नीति शास्त्र आदि इसी प्रयोजन की पूर्ति के लिए रचे गए हैं। पाठ, स्वाध्याय, सत्संग, चिंतन मनन का, कथा प्रवचनों का महात्म्य इसी आधार पर बताया गया है कि उस प्रक्रिया के सहारे मानवीय चिंतन का परिष्कार होता रहे। अवांछनीय पशु प्रवृत्तियों के कुसंस्कार छुड़ाने में यह ज्ञान साधना साबुन का काम करती है। विकृत मनोवृत्तियों से छुटकारा मिलता है और विवेक युक्त दूरदर्शिता का पथ प्रशस्त होता है। प्रज्ञा, भूमा, ऋतंभरा इसी परिष्कृत चिंतन का नाम है। ज्ञान मुक्ति नहीं, ज्ञानेन सदृश पवित्र मिह विद्यते जैसे उक्तियों में सदज्ञान को अध्यात्म का प्राण माना गया है। वेदांत दर्शन को तो विशुद्ध रूप से ज्ञान साधना ही कहा जा सकता है। इसी सदज्ञान संवर्धन की बहुमुखी प्रक्रिया को अध्यात्म विज्ञान में योग नाम दिया गया है। अध्यात्म विज्ञान का दूसरा पक्ष क्रियापरक है, इसे तप कहते हैं। आत्मनिर्माण इसी का एक चरण है और लोक कल्याण दूसरा। इन दोनों के लिए जो भी प्रयत्न करने पड़ते हैं उनमें अभ्यस्त पशु प्रवृत्तियों को चोट पहुंचती है, स्वार्थ साधनों में कमी आती है और परमार्थ प्रयोजनों की सेवा साधना करते हुए कई तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। स्वार्थ सुविधा में कटौती करके ही परमार्थ की दिशा में कुछ किया जा सकता है। प्रत्यक्षतः यह सांसारिक दृष्टि से घाटे का सौदा है और अभ्यस्त प्रवृत्ति से विपरीत पड़ने के कारण कष्टमय भी अनुभव होता है। इन कठिनाइयों को पार करने के लिए शरीर की तितीक्षा का, मन की सादगी तथा इस मार्ग में आने वाली कठिनाइयों का सामना करने योग्य आंतरिक साहसिकता का सहारा लेना पड़ता है। अपने आपे को इसी ढांचे में ढालने के लिए जितने भी प्रयास किए जाते हैं, वे सब तप की श्रेणी में गिने जाते हैं। यदि आस्थाओं का स्तर बदला जा सके और मात्र चित्त विचित्र शारीरिक क्रियाएं करते रहा जाए तो इतने भर का प्रभाव शरीर तक ही सीमित रह जाएगा। चेतना का वह परिष्कार ना हो सकेगा जो तपश्चर्या का मूलभूत उद्देश्य है। आत्मिक प्रगति की दिशा में बढ़ने के लिए योग और तप के दोनों कदम बढ़ाते हुए लेफ्ट राइट की परेड करते हुए गतिशील होना पड़ता है। ज्ञान और विज्ञान की दोनों धाराएं गंगा यमुना की तरह जब मिलती हैं, तब प्रभु प्राप्ति का संगम सुअवसर हाथ में आता है। भिन्न भिन्न परंपराओं में अपनी ज्ञान साधना और कर्मकांड प्रक्रिया को कई तरह से निर्धारित किया गया है, पर सभी का मूल प्रयोजन समान है। मानवीय सत्ता भी चेतन आत्मा और जड़ शरीर के समन्वय से बनी है। उन दोनों को ही परिष्कृत करना पड़ता है। भाव शुद्धि की तरह क्रिया शुद्धि भी आवश्यक है। भाव शुद्धि को योग तथा क्रिया शुद्धि को तप कहा जाता है। मन चेतन आत्मा और जड़ शरीर का मध्यवर्ती है। इसे दोनों की सम्मिलित सत्ता कहा जाता है। इसे चेतन होते हुए भी ग्यारहवीं इंद्रिय माना गया है। इससे स्पष्ट है कि वह चेतन होते हुए भी जड़ की ओर आकर्षित रहता है। दोनों क्षेत्रों से संबंधित होने के कारण मन को ही चेतना और काया के परिष्कार की भूमिका निभानी पड़ती है। आखिर गिराने का कारण भी तो वही है। मन की दो विशेषताएं सर्वविदित है। पहला चंचलता, दूसरा सुख लिप्सा। इसे आवारा लड़कों की तरह मटर गश्ती में मजा आता है। बंदरों की तरह डाली डाली पर उछलते रहने और चिड़ियों की तरह जहां तहां फुदकते रहने में उसकी चंचलता को समाधान मिलता है। कल्पना के घोड़े पर सवार होकर वह आकाश पाताल की सैर करता है। इस भटकाव में उसकी अधिकांश शक्ति नष्ट हो जाती है। इसे रोककर उपयोगी लक्ष्य पर उसे केंद्रित करने का प्रयास योगाभ्यास कहलाता है।
योग के फलस्वरूप भौतिक जीवन में दरिद्रता का समृद्धि में लय हो जाता है। पिछड़ापन प्रगतिशीलता में परिणत हुआ दिखता है। विभिन्न प्रकार की सांसारिक सफलताएं मन को लक्ष्य विशेष पर ध्यान करने का ही सत्परिणाम है। उसी से प्रबल पुरुषार्थ बन पड़ता है। अभीष्ट साधन जुटते हैं और अनुकूल परिस्थितियां बनती जाती हैं। आत्मिक क्षेत्र में मन को लगा देने से प्रसुप्त शक्ति संस्थानों के जागरण का वातावरण बनता है और दिव्य क्षमताएं प्रकाश में आती हैं। यह आंतरिक प्रगति सामान्य व्यक्ति को महामानव स्तर पर ले जाकर खड़ा कर देती है। यह सब मन के भटकाव को रोकने और उसे लक्ष्य केंद्र पर नियोजित कर सकने का ही प्रतिफल है। चंचलता की वृत्ति से छुटकारा पाकर एकाग्रता के लिए, एक धारा में बहने के लिए सधाया हुआ मन कितने चमत्कारी परिणाम उत्पन्न करता है, इसे अनुभव द्वारा ही जाना जा सकता है। प्रगति का समूचा इतिहास तो इस तथ्य का साक्षी है ही। मन की दूसरी प्रवृत्ति है सुखोपभोग की लिप्सा। भौतिक सुख शरीर द्वारा वासना तृप्ति के रूप में भोगा जाता है। इंद्रियां इसकी माध्यम है। परायणता में रुचि बनी रहती है। स्वाद और विषय सुख की कल्पनाएं करने और साधन जुटाने के ताने बाने बुनने में उसकी अधिकांश शक्ति लगी रहती है। मधुर देखने, सुनने, सूंघने, छूने आदि की इंद्रिय लिप्साएं भी इसी विलास क्षेत्र में आती हैं। अहंकार की पूर्ति के लिए दूसरों को प्रभावित करने वाले कई तरह के ठाट बाट बनाए जाते हैं। संग्रह और स्वामित्व के लिए भी अनेक प्रकार के प्रयत्न करने पड़ते हैं। तृष्णा शब्द में इन सब का समावेश है। अहंता पर चोट पहुंचने से प्रतिशोध की उत्तेजना उत्पन्न होती है। यह क्रोध है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, यह छह आंतरिक शत्रु माने गए हैं। संक्षेप में यह सारा विकार परिवार भौतिक सुख प्राप्ति करने की मनः लिप्सा की अनेकों रंग रूपों में दिखने वाली प्रतिक्रियाएं मात्र हैं। मन की इस पतनोन्मुख बहिर्मुखी लिप्सा परायण प्रवृत्ति से जीवात्मा को असीम हानि उठानी पड़ती है। जीवन संपदा उन्हीं उलझनों में नष्ट भ्रष्ट होती चली जाती है और इस सुर दुर्लभ अवसर का समुचित लाभ उठाने से वंचित रहना पड़ता है।
मन की इस प्रवृत्ति को उलट देने के लिए किए गए प्रयास तप कहलाते हैं। सुखानुभूति तो आत्मा की आकांक्षा भी है, पर वह मन के स्तर से बहुत ऊंची, बहुत भिन्न है। मन की तृप्त वासना, तृष्णा और अहंता की पूर्ति में है। इसमें उपभोग लक्ष्य है। आत्मा उच्च स्तरीय आदर्शों के पालन में जो आनंद पाता है, उसे संतोष या शांति कहते हैं। संक्षेप में, मन को भौतिक सुख की आकांक्षा रहती है और आत्मा को आत्मिक संतोष एवं शांति की। सुख मन का विषय है और संतोष आत्मा का। रस्साकशी में एक को हारना, दूसरे को जीतना पड़ता है। मन जीतता है तो आत्मा को असहाय बनकर अतृप्त स्थिति में पड़ा रहना होता है। आत्मा जीतता है तो मन को कुचलना पड़ता है। आरंभ में उद्धत मन को संयम बनाने में काफी संघर्ष करना पड़ता है, पीछे तो उनमें समझौता हो जाता है। वन्य पशु जब पालतू बन जाते हैं तो मालिक से झगड़ने की अपेक्षा उसी के साथ फिरने लगते हैं। यही स्थिति मन की होती है। साधना द्वारा मन को इस तरह सधाया जाता है जिस प्रकार सर्कस वाले सिंह जैसे आक्रमणकारी जंतु को स्वामी भक्त, आज्ञाकारी एवं उत्पादक बनाने में सफलता प्राप्त कर लेते हैं। सर्कस के पशु शिक्षक उन जंतुओं की अनगढ़ आदतों को छुड़ाने और नए प्रकार के अभ्यास डालने में भारी माथापच्ची करते हैं। उन्हें मार और प्यार की दोहरी भूमिका निभानी पड़ती है। तप साधना और कुछ नहीं, मन की चंचलता और सुख लिप्सा वाली अनगढ़ आदतों को छुड़ाने और उसे उपयोगी प्रवृत्ति में संलग्न होने का अभ्यस्त बनाने के लिए ऐसे काम करने पड़ते हैं जिन्हें मोटे तौर से क्रूर कर्मा की संज्ञा भी दी जा सकती है। तप का बाह्य स्वरूप कुछ ऐसा ही निष्ठुरतापूर्ण है, यद्यपि आत्मोत्कर्षण का उसके पीछे दूरगामी दुलार ही दुलार छलकता देखा जा सकता है। सुख को गौड़ और संतोष को प्रधान मानकर चलना, मन को गौड़ और परमात्मा को प्रधान मानना, यही वह परिवर्तन है जिसके आधार पर किसी को तपस्वी कहा जा सकता है। तप में तितिक्षा का, शारीरिक, मानसिक एवं आर्थिक असुविधाओं का अभ्यास इसलिए करना पड़ता है कि मन की अनगढ़ कुसंस्कारिता को, चंचलता और लिप्सा को छुड़ाया जा सके। उसे पतनोन्मुखी बहिरंग ललकों से विरत करके उच्च स्तरीय आध्यात्मिक आदर्शवादिता अपनाने के लिए सहमत करना ही तप साधना का एकमात्र उद्देश्य है।
इसमें जो कड़ाई बरतनी पड़ती है, उसे सुधार प्रयोजन के लिए कुछ क्षण के लिए बरती गई विविधता भर समझा जाना चाहिए। इसे प्रसव पीड़ा की उपमा दी जा सकती है। ऐसे तो सत्परिणाम प्राप्त करने के लिए किसान, विद्यार्थी, पहलवान, श्रमिक, व्यवसायी, कलाकार आदि को बाल चंचलता से विरत होने के लिए मन मारना पड़ता है और अपने रूखे नीरस प्रयोजनों में तन्मय होना पड़ता है। मोटे तौर से इस साधना को अपने साथ बढ़ती गई कठोरता ही कहा जा सकता है। दूसरे शौक मौज में निरत साथी इसी मूर्खता भी कह सकते हैं, पर वस्तुतः वह आरंभ में बीज की तरह गलने के लिए और पीछे विशाल वृक्ष के रूप में विकसित करने वाली दूरगामी बुद्धिमत्ता ही है। तपस्वी को आरंभ में कष्ट सहना पड़ता है। उसकी शारीरिक सुख सुविधाओं में कटौती होती है। मानसिक हास परिहास का अवसर भी छिनता है। औचित्य को रखकर उपार्जन और उदार उपयोग का ध्यान रखने से समृद्धि भी बढ़ नहीं पाती। इन तीनों क्षेत्रों में कमी पड़ने को मोटे तौर से मूर्खता कहा सकते हैं, पर चूंकि उसके पीछे जो उज्जवल संभावनाएं विद्यमान हैं, उन्हें थोड़ी लागत में तगड़ा मुनाफा कमाने जैसी बुद्धिमत्ता ही कहा जा सकता है। तपाने से वस्तुएं गर्म होती हैं और उनका शोधन होता है, दृढ़ता आती है तथा स्तर बढ़ता है। वस्तुओं की तरह ही व्यक्ति भी तप साधना से परिष्कृत होता और सुदृढ़ बनता है। कच्ची मिट्टी से बनी ईंटों द्वारा विनिर्मित मकान वर्षा में गलने लगता है, पर यदि इन्हीं ईंटों को आग में पका लिया जाए तो उनमें बनी इमारतें मुद्दतों चलती हैं। चूना और सीमेंट क्या है? कंकड़ पत्थरों का पका हुआ चूरा। यदि इन्हें कच्चा पीसकर इमारत में लगाया जाए तो काम नहीं चलेगा। पकाए जाने पर उनमें ईंटों को पकड़ लेने और भवन को चिरस्थायी बना देने की शक्ति उत्पन्न हो जाती है। धातुएं खदान में से मिट्टी मिली कच्ची अवस्था में निकलती हैं, उन्हें भट्टी में तपाया जाता है, तब लोहा, तांबा आदि शुद्ध बनते और काम में आते हैं। लोहे को अधिक मजबूत बनाने के लिए उसे अधिक तपाया जाता है। काटने वाले शस्त्र तथा औजारों की धार अधिक गर्मी देकर ही सुस्थिर बन, बनाई जाती हैं।
धन्यवाद। योग साधना और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि, ऑडियो फाइव। आयुर्वेद के रसायनवेत्ता कई प्रकार की गुणकारी भस्में बनाते हैं। अभ्रक भस्म, वंग भस्म, प्रबाल भस्म, लौह भस्म आदि के गुण प्रख्यात हैं। यह उन साधारण सी वस्तुओं के तपाने, गरमाने का ही प्रतिफल है। पानी गर्म करने से भाप बनती है और उससे रेलगाड़ी का इंजन जैसी भारी वस्तुएं ढकेली जाती हैं। बल्ब का जरा सा फिलामेंट जब गर्म होता है तो रोशनी देता है। दीपक के बारे में भी यही बात है। गर्मी ही प्रकाश के रूप में परिवर्तित होती है, उसी को शक्ति के रूप में परिणत किया जाता है। व्यक्तित्व की सत्ता को तपाने से भी उसमें सर्वतोमुखी प्रखरता उत्पन्न होती है। प्राचीन काल में विद्यार्थियों को गुरुकुलों के कठोर वातावरण में रहकर बढ़ने के लिए भेजा जाता था कि वे कष्ट साध्य जीवन यापन करते हुए अपने शरीर को सुदृढ़ और मन को सहनशील बनाने की साधना में उत्तीर्ण होकर प्रखर प्रतिभा विकसित कर सके। कच्चे फलों को भूसे या अनाज की गर्मी में बंद रखकर पकाया जाता है। आम प्रायः इसी प्रकार पाल में पकता है और अपना खट्टापन हटाकर मीठा बनता है। दूध को गर्म करने पर ही घी उपलब्ध होता है। सामान्य पानी को औषधि उपयोगी डिस्टिल्ड वाटर बनाने के लिए उसे भट्टी पर चढ़ाया जाता और भाप बनकर उड़ाया जाता है। तप साधना द्वारा कष्ट साध्य परिस्थितियां उत्पन्न की जाती हैं और उन्हें सहन करने की तितिक्षा का सहारा लेकर अपने को परिष्कृत करना पड़ता है। सोने को आग में तपाकर ही विविध प्रकार के आभूषण बनते हैं। अन्य धातुओं से भी उपकरण तभी बनते हैं जब उन्हें आग में डालकर कोमल बनाया जाए। मनुष्य की जड़ता एवं कठोरता को सुकोमलता बदलने और अमुक ढांचे में ढालने के लिए तपश्चर्या की रीति नीति अपनाना आवश्यक होता है। आराम तलबी और सुख सुविधा से भरे वातावरण में पलने वाले लोग अविकसित स्थिति में पड़े रहते हैं। उनकी विविध क्षमताएं विकसित होने की बात बनती ही नहीं। उस तरह पर धार रखते से ही उसमें पैनापन बढ़ता है और चमक दिखती है। उसे ऐसे ही एक कोने में पड़ा रहने दिया जाए तो धीरे धीरे जंग चढ़ती जाएगी और वह गलकर अपनी मौत मर जाएगा।
सुविधा के अभिलाषी लोग अपना पुरुषार्थ खोते चले जाते हैं। तीक्ष्णता की वृद्धि और रक्षा के लिए रगड़ आवश्यक है। फौज के सैनिकों को यदि नित्य परेड करने और दौड़ लगाने का अवसर न मिले तो वे थोड़े ही दिनों में तोंद वाले सेठ बन जाएंगे। तब उनके लिए लड़ सकना तो दूर, अपनी काया का बोझ ढोना भी कठिन पड़ेगा। इतिहास पुराणों में ऐसे असंख्य आख्यान मौजूद हैं जिसमें प्रतीत होता है कि विशिष्ट शक्ति संपन्न लोगों को विभूतियां उपार्जन में तप साधना का ही आश्रय लेना पड़ा था। भगीरथ द्वारा तप करके गंगा को धरती पर लाया जाना, पार्वती का शिव से विवाह संपन्न होना, ध्रुव का तप करके ब्रह्मांड का केंद्र बनना, दधीचि की अस्थियों से वज्र बनना और उससे असुरों का मारा जाना, अगस्त्य का समुद्र शोषण, विश्वामित्र का नई सृष्टि का निर्माण, सात सामान्य मनुष्यों का सप्त ऋषि बनना जैसी अगणित कथाएं तप की शक्ति का परिचय प्रस्तुत करती हैं। भगवान कृष्ण को सुसंतति प्राप्त करने के लिए रुक्मणी सहित लंबी अवधि तक मात्र जंगली बेर खाकर उस स्थान पर तप करना पड़ा था जहां आजकल बद्रीनाथ धाम है। दिलीप ने रानी सहित वशिष्ठ की गाय चराने का दीर्घकालीन तप करके सुसंतति प्राप्त की थी। स्वयंभू मनु और शतरूपा रानी के तप ने उन्हें राम जैसा पुत्र दिया था। कश्यप तथा अदिति के तप ने कृष्ण को गोदी में खिलाने का वरदान दिलाया था। इन प्रसंगों में यह प्रतिपादन है कि तप द्वारा मनुष्य भगवान का भी पिता बन सकता है। आत्म साधना में तपश्चर्या को प्रमुखता दी गई है। तप के कारण उसकी गर्मी से प्रसुप्त शक्तियों के जागरण की परिस्थितियां बनती हैं। इसीलिए आत्मिक प्रगति की साधना में कई प्रकार के कठोर नियम पालन करने पड़ते हैं। व्रत, उपवास, ब्रह्मचर्य जैसी तितिक्षाओं से शरीर को इस योग्य बनाया जाता है कि वह कठिनाइयां सहने का अभ्यस्त तथा तज्जनित गर्मी से सुदृढ़ होने का अवसर प्रदान प्राप्त कर सके। उपवास से के लाभ सर्वविदित हैं। पेट को विश्राम देने से उसमें जमा अपच दूर होता है और थकान दूर होने से पाचन क्रिया में तीव्रता आती है। प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति में रोग निवृत्ति का प्रधान उपाय उपवास को माना गया है। उदर शोधन के अतिरिक्त उपवास का विशेष लाभ यह है कि उससे मनोविकारों का शमन होने लगता है।
जो शक्ति पाचन में लगती है वह यदि बच सके तो उसका उपयोग मन के अपच को, विचार विकृति को दूर करने में लग सकता है। भारतीय धर्म में पुण्य पर्वों एवं शुभ अवसरों पर उपवास को बहुत महत्व दिया गया है। विवाह के दिन वर वधु के उपवास करने की प्रथा है। दैनिक उपासना पूरी ना हो जाने तक कुछ ना खाने पीने का नियम कई लोग पालते हैं। यह उपवास का ही छोटा रूप है। उपवास को तप माना गया है। अन्न का मन से घना संबंध है। दैनिक जीवन में सतोगुणी आहार ही अपनाने की बात ध्यान में रखी जाए तो उसका प्रतिफल विचार शुद्धि के रूप में परिलक्षित होगा। नीति उपार्जित परिश्रम की कमाई ही खाई जाए। पकाने वाले तथा परोसने वाले व्यक्ति शारीरिक और मानसिक दृष्टि से पवित्र हों। खाते समय भगवान को मन ही मन भोग लगाने और उसे प्रसाद समझकर औषधि रूप में ग्रहण करने की भावना रखी जाए। चटोरेपन को विलासिता से बचकर केवल आहार की सात्विकता भर से संतुष्ट रहा जाए। अन्न को देवता मानकर उसका सम्मान किया जाए और जूठन के रूप में उसकी अनावश्यक बर्बादी न की जाए। यह बातें सामान्य लगती है, पर आत्मिक प्रगति की दृष्टि से उनका बहुत महत्व है। जैसा खाए अन्न वैसा बने मन वाली उक्ति भी सारगर्भित है। मन को सात्विक बनाना आत्मोत्कर्ष की दृष्टि से नितांत आवश्यक है। उसके लिए आहार शुद्धि को प्रथम चरण कहा जा सकता है। मांसाहार, नशेबाजी, अशुद्ध व्यक्ति और वातावरण में पकाया और परोसा गया मिर्च मसालों से भरा गरिष्ठ और उत्तेजक आहार मन क्षेत्र में तमोगुण उत्पन्न करता है और उसका प्रभाव चित्त की अस्थिरता बनकर उपासना क्रम में भारी विघ्न उत्पन्न करता है। पिप्पलाद ऋषि पीपल वृक्ष के फल खाकर निर्वाह करते थे। कणाद ऋषि सिल्लोच वृत्ति से जंगली धान्य खाकर गुजारा करते थे। यह अन्न शुद्धि की प्रक्रिया है। हमें स्वयं लंबी अवधि एकमात्र जौ की रोटी और छाछ इन दो ही वस्तुओं पर हर कर पुरस्चरण क्रम चलाना पड़ा है। अभक्ष्य खाने से मन की विकृति का होना स्पष्ट है। सरशैया पर पड़े भीष्म पितामह जब धर्मोपदेश दे रहे थे तब द्रौपदी ने पूछा, देव, जब मुझे भरी सभा में निर्वासन किया जा रहा था तो आपने यही धर्मोपदेश कौरवों को क्यों नहीं दिए? उत्तर में भीष्म ने इतना ही कहा, उन दिनों में कुधान्य खा रहा था। अस्तु, धर्म ज्ञान रहते हुए भी उसे चरितार्थ करने का साहस संभव न हो सका। आहार शुद्धि के लिए हम अपने खाद्य पदार्थों में सात्विक वस्तुएं ही स्वीकार करें। दो बार से अधिक भोजन न करने का नियम बना लें।
दूध, छाछ, रस, क्वाथ जैसे पेय पदार्थों के अतिरिक्त बीच बीच में अन्य चीजें ना लें। भूख से कम खाएं, जल्दी ना निकले, चबाकर खाएं। सप्ताह में एक दिन अथवा एक जून निराहार रहे अथवा फल, शाक, दूध आदि पर निर्वाह करें। साप्ताहिक उपवास की परंपरा चल पड़े तो देश की जटिल खाद्य समस्या का सहज समाधान निकल सकता है। साथ ही अपच का हल निकलकर आने से स्वास्थ्य संकट भी बहुत हद तक हल हो सकता है। सप्ताह में एक दिन अस्वाद व्रत का पालन भी एक प्रकार का उपवास ही माना जा सकता है। नमक, मसाले, शक्कर जैसी वस्तुएं मात्र स्वाद के लिए खाई जाती हैं। उपयोगी स्तर का उपयुक्त मात्रा में नमक, शक्कर आदि तो अन्न, शाक, फल, दूध आदि में सहज ही मिल जाता है। ऊपर से इन चीजों का लिया जाना स्वास्थ्य के लिए नहीं वरन स्वाद के लिए ही प्रयुक्त होता है। स्वाद के लोभ में आहार की अधिक मात्रा उदरस्थ होती है और अपच उत्पन्न करके तरह तरह के रोगों को जन्म देती है। स्वाद पर काबू पाना भी एक प्रकार का तप है। बिना नमक, शक्कर, मसाले आदि का भोजन सप्ताह में एक दिन भी किया जाता रहे तो इससे स्वादेंद्रिय पर नियंत्रण करने की तपश्चर्या चल पड़ेगी। गांधी जी ने अपनी सप्त महाव्रत पुस्तिका में अस्वाद को प्रथम व्रत माना है और उसके फलस्वरूप ब्रह्मचर्य पालन तथा मनोनिग्रह में सफलता मिलने का प्रतिपादन किया है।
योग साधना और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि। ऑडियो सिक्स। मनोनिग्रह तपश्चर्या में दूसरा व्रत ब्रह्मचर्य पालन है। स्वास्थ्य रक्षा की दृष्टि से रतिक्रिया के अवसर न्यूनतम ही आने देने चाहिए। बहुमूल्य जीवन रस को फूलझड़ी की तरह जलाने का अत्यंत महंगा खिलवाड़ करने से बचना चाहिए। इससे अपनी और सहयोगी की हानि ही हानि है। क्षणिक विनोद की तुच्छता और शक्ति संचय की महत्ता को समझते हुए इस दिशा में अधिकाधिक संयम बरता जाना ही दूरदर्शिता है। इस बचत का लाभ शारीरिक और मानसिक सुदृढ़ता के रूप में सामने आता है और आत्मिक प्रगति की दिशा में उस संचय से भारी सहायता मिलती है। शारीरिक ब्रह्मचर्य से भी अधिक महत्व मानसिक कामुकता से बचने का है। शरीर क्षण तो यदा कदा ही होता है, पर कुदृष्टि एवं काम चिंतन के फलस्वरूप मानसिक विकृति घड़ी घड़ी उत्पन्न होती रहती है। काम सेवन से जिस प्रकार शारीरिक शक्ति घटती है, उसी प्रकार चिंतन से मनोबल एवं आत्मबल घटता है।
इससे आत्मशक्ति में कमी पड़ती जाती है। ऐसी दुर्बल मना स्थिति में वे आधार नहीं बन पाते जिनसे आत्मोत्कर्ष की दिशा में आशाजनक प्रगति संभव होती है। पुरुषों को नारियों के प्रति और नारियों को पुरुषों के प्रति पवित्र दृष्टि रखनी चाहिए। कामुक चिंतन भी मानसिक विचार माना जाता है और उससे होने वाली हानि को आत्मिक प्रगति के मार्ग में भारी व्यवधान माना गया है। मन को कामुक चिंतन से बचाने के लिए उसके प्रतिपक्षी पवित्र भावों को अधिक समय तक मन में स्थान देना चाहिए। जितनी देर अशुद्ध चिंतन के लिए मस्तिष्क को छूट दी जाती है, उतनी ही सुविधा यदि परिष्कृत चिंतन के लिए दी जा सके तो उस परिष्कृत मनोभूमि से काम, क्रोध, लोभ, मोह, मत्सर, चिंता, निराशा, भय आदि का कोई कुविचार, मनोविकार पनप ना सकेगा। सृजनात्मक शुभ चिंतन के विचारों से मन को भरा पूरा रखने के लिए स्वाध्याय, सत्संग, मनन चिंतन का आश्रय लेकर मनोभूमि ऐसी प्रौढ़ परिपक्व बनाई जा सकती है जिसमें कुविचारों को पैर जमाने के लिए तनिक भी गुंजाइश न रहे। हनुमान, भीष्म, शंकराचार्य, समर्थ, विवेकानंद आदि ब्रह्मचारियों के उज्जवल चरित्रों पर बार बार विचार किया जाना चाहिए। शिवाजी ने एक सुंदरी को उपभोग के लिए प्रस्तुत किए जाने पर इतना ही कहा था, ऐसी सुंदर मेरी माता होती तो मैं भी इतना सुंदर होता। अप्सरा उर्वशी ने अर्जुन से उसी जैसा पुत्र पाने के उद्देश्य से काम प्रस्ताव किया तो अर्जुन ने उत्तर दिया, आप कुंती की तरह मेरी माता और मैं आपका सगे पुत्र की तरह बालक हूँ। इसी प्रकार तत्काल आपकी पुत्र प्राप्ति की मनोकामना पूर्ण हो जाती है। ऐसे ही पवित्र दृष्टि रखने से आत्मबल संचित होता है। इस मनोनिग्रह को तप की ही संज्ञा दी गई है। स्वादेंद्रिय और कामेंद्रिय की स्थूल और सूक्ष्म लिप्सा पर काबू पाया जा सके तो समझना चाहिए कि इंद्रिय निग्रह का उद्देश्य पूरा हो गया। आँख, नाक, कान आदि की चित्त को चंचल बनाने में तनिक सी भूमिका रहती है। प्रधान तो यही दो स्वादेंद्रियां हैं। इनका उपभोग और चिंतन रोकने के लिए जो प्रयत्न किए जाते हैं उन सभी को तपश्चर्या का अंग माना गया है। भूलों के लिए शारीरिक मानसिक दंड प्रताड़ना को प्रायश्चित कहते हैं। यह भी तप वर्ग में ही आता है। दैनिक भूलों को समझना और भविष्य में ऐसा न होने देने की सतर्कता तीव्र करना, यदि नैतिक गलतियां हुई हैं तो उनके लिए भोजन में आंशिक कटौती, अमुक समय का मौन, नींद में कटौती, अतिरिक्त श्रम, उठक बैठक जैसी प्रताड़ना, दंड व्यवस्था स्वयं की जा सकती है। पिछले जीवन में कोई बड़े अपराध बने हो तो उनके लिए चांद्रायण व्रत, दाढ़ी बढ़ाना, अमुक समय तक नंगे पैर रहना, पैदल तीर्थ यात्रा, धन दान जैसी किन्हीं विशेष प्रायश्चितों की व्यवस्था किसी उपयुक्त नीतिवेत्ता के परामर्श से करनी चाहिए।
इससे मन पर चढ़े हुए पाप भार से निवृत्ति मिलती है। स्थूल शरीर को तपाने वाली उपरोक्त कुछ कष्ट साध्य तप तितिक्षाओं का उल्लेख किया गया है। सूक्ष्म शरीर मन को तपाने के लिए तृष्णा और वासना का, लोभ और मोह का परित्याग करना पड़ता है। वैराग्य इसी का नाम है। सादा जीवन उच्च विचार का घनिष्ठ संबंध है। सूक्ष्म शरीर में उत्कृष्टता बनी रहे, इसके लिए सादगी का, नम्रता एवं मितव्ययिता का अपनाया जाना आवश्यक है। खर्चीली तड़क भड़क और उद्धत ठाट बाट से बचा जाए और भोजन, वस्त्र, निवास आदि जीवनचर्या के प्रत्येक क्षेत्र में औसत नागरिक जैसी सादगी बरती जाए। खर्च उतना ही किया जाए जितना निर्वाह के लिए नितांत आवश्यक हो। आवश्यकताएं और भौतिक महत्वाकांक्षाएं घटाई जाए ताकि उनमें लगने वाला समय, श्रम और मनोयोग परमार्थ प्रयोजनों में लगाने के लिए बचाया जा सके। पहला, संयम और सादगी की नीति अपनाकर शक्तियों के संचय एवं अभिवर्धन के लिए प्रयत्नशील रहने में अपने साथ कठोरता बरतना। दूसरा, लोकमंगल के पुण्य प्रयोजनों में अपनी सामर्थ्य का बड़ा भाग लगाने के कारण स्वयं को कठिनाई में रहने की स्थिति का अभ्यास। तीसरा, स्वार्थपरता लोगों जितना भौतिक लाभ उपार्जन करने में न्यूनता रह जाने पर भी संतोष। चौथा, अनीति से संघर्ष करने में आसुरी तत्वों के आक्रमण से आघात। यह सब कारण ऐसे हैं जिनसे उच्च स्तरीय महा मानवोचित जीवन जीने वालों का आए दिन वास्ता पड़ता है। विलासी और महत्वाकांक्षी रीति नीति अपनाने वालों का न्यायोचित उपार्जन अपनी बढ़ी चढ़ी आवश्यकताएं भी पूरी नहीं कर पाता। फिर वे मानवता के महान कर्तव्यों का पालन करने के लिए समय और साधना कहाँ से पाए। यह प्रयोजन अपने साथ मितव्ययिता, कष्ट सहिष्णुता, मनोनिग्रह जैसी शक्ति बरते बिना और किसी प्रकार पूरा नहीं हो सकता। अनीति पर उतारू लोगों को सिद्धांतवादी सहन नहीं हो सकते। वे देखते हैं कि प्रत्यक्ष ना सही परोक्ष रूप से वे उनके स्वेच्छाचार में बाधक हैं। नीति का समर्थन और अनीति का विरोध करना भी उनके स्वार्थों पर चोट पहुंचाता है। वे सोचते हैं यह रोड़ा रास्ते से हटाकर निष्कंटक होना चाहिए। ऐसी दशा में अनीति पोषकों के आक्रमण का शिकार होना पड़ता है। फिर कई बार ऐसी विवशता आ पड़ जाती है कि अवांछनीयताओं को चुपचाप सहने के लिए अपना अंतरात्मा तैयार नहीं होता और अन्याय से जूझने में बड़ी से बड़ी हानि उठाने के लिए भी अपना शौर्य साहस तन कर खड़ा हो जाता है। प्रसिद्ध है कि आक्रांता लोग संगठित हमला करते हैं, पर बचाव पक्ष के लोग अपनी भीरुता अथवा तथाकथित शांति प्रियता के कारण मुंह छिपाए बैठे रहते हैं। चार गुंडों का मुकाबला करने में चालीस सामान्य लोग हल्के पड़ते हैं। ऐसी दशा में अन्याय विरोधी अकेला पड़ जाता है और उसे अपनी विरोधात्मक साहसिकता के कारण कई प्रकार के आघात सहने पड़ते हैं। इतिहास के पृष्ठों पर संतों, सुधारकों और शहीदों को दुष्टों द्वारा तरह तरह से सताए जाने के अगणित घटनाक्रम मिलते हैं। इनका दोष इतना ही था कि उनने अवांछनीयताओं के साथ असहयोग, विरोध प्रकट किया था और उनका उन्मूलन करने का प्रयास कर रहे थे। विरोध न करने से अनीति को प्रोत्साहन मिलता है और वह सौ गुने उत्साह से विनाश पर उतारू होती है। ऐसी दशा में प्रतिरोध अनिवार्य हो जाता है। तब जो इतना साहस दिखाए वे चोट सहने को भी तैयार रहे। इसी की पूर्व तैयारी के लिए भी कष्ट सहिष्णुता का पूर्वाभ्यास करना पड़ता है। सुविधा भरा जीवन आलसी बनाता है और प्रतिभा को प्रसुप्त स्थिति में ढकेल देता है। संघर्षमय कठिनाई भरे जीवन में अन्य असुविधाएं कितनी ही क्यों ना हो, इतना लाभ स्पष्ट है कि उससे मनुष्य की प्रखरता निखरती है। अमीरी के वातावरण में से कदाचित ही कभी कोई प्रतिभाएं उभरती हों। संसार भर के महामानवों के इतिहास में यह तथ्य स्पष्ट है कि वे या तो कठिनाइयों की परिस्थितियों में जन्मे थे अथवा उनने जानबूझकर कठिनाइयों से भरा जीवन क्रम अपनाया था। पत्थर पर रगड़ने से ही चाकू की धार तेज होती है। मानवीय प्रतिभा के तीक्ष्ण होने में भी यही तथ्य काम करता है। Gayatri पुरस्चरणों के समय आमतौर से साधकों को भोजन संयम, आस्वाद, व्रत उपवास, ब्रह्मचर्य पालन, अपने शरीर की सेवा जैसे कपड़े धोना, हजामत बनाना आदि कार्य स्वयं करना, कोमल शैया त्याग कर भूमि या तख्त पर सोना, मारे हुए पशुओं का चमड़ा प्रयोग में ना लाकर करुणा का परिचय देना, कुछ समय मौन रहना जैसी तितिक्षाएं बरतने के लिए कहा जाता है। इस निर्देश के पीछे तथ्य इतना ही है कि कष्ट सहिष्णुता का अभ्यास करते हुए हर घड़ी यह विचार करते रहा जाए कि आदर्श जीवन जीने वाले के लिए स्वेच्छापूर्वक असुविधाएं सहन करने में उत्साह एवं संतोष करने का स्वभाव परिपक्व करना आवश्यक है।
अभ्यास रहने से, वैसा चिंतन चलते रहने से अवसर आने पर वे अड़चने अप्रत्याशित नहीं लगती और सोचा जाता है, यह तो होना ही था। इसकी तैयारी तो पूर्वाभ्यास के रूप में देर से की जाती रही है। तप तितिक्षा में शारीरिक, मानसिक एवं आर्थिक कठिनाई को स्वेच्छापूर्वक आमंत्रित किया जाता है। इसे देवता के प्रति भक्ति भाव प्रदर्शन का प्रमाण माना जाता है। वस्तुतः यह देवता और कोई नहीं, आत्मदेव ही है। अपने आप को परिष्कृत करके देव के स्तर तक पहुंचाने के प्रयास ही वास्तविक साधनाएं हैं। उसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तप साधना विधान का ढांचा खड़ा किया गया है। विज्ञान पक्ष की साधना में तपश्चर्या को केंद्र मानकर चलने वाले विधि विधानों का उद्देश्य है प्रसुप्ति से निवृत्ति, मूर्छना से मुक्ति। इसके लिए गर्मी उत्पन्न करनी पड़ती है। गर्मी पाकर प्रसुप्ति से मुक्ति मिलती है। सूर्योदय की वेला निकट आने पर प्राणियों की निद्रा टूटती है और वे जागते उठते एवं कार्यरत होते हैं। रात्रि में कलियां सिकुड़ी पड़ी रहती हैं, पर जैसे ही सूर्य निकलता है वे हंसने खेलने लगती हैं। मानवीय सत्ता के अंतर्गत बहुत कुछ है। अत्युक्ति न समझी जाए तो यह भी कहा जा सकता है कि सब कुछ है, किंतु है वह मूर्छित। इस मूर्छना के जागने के लिए धूप, आग, बिजली आदि से उत्पन्न बाहरी गर्मी से काम नहीं चलता। उसका प्रभाव भौतिक जगत में ही अपनी हलचल उत्पन्न करके रह जाता है। चेतना पर चढ़ी हुई मूर्छा को हटाने के लिए तप करना पड़ता है। उसके लिए भीतरी गर्मी की आवश्यकता पड़ती है। इसे कैसे उगाया और बढ़ाया जा सकता है, इसी विज्ञान को अध्यात्म की भाषा में तप कहते हैं। तप की स्थूल प्रक्रिया सांकेतिक विधि वह है जिससे शरीर की स्वाभाविक सुख सुविधा को, वासना को रोका जाता है और मन की स्वाभाविक चंचलता को, अहंता और लोलुपता को प्रतिबंधित किया जाता है। मनोनिग्रह इसी का नाम है। निरोध से शक्ति उत्पन्न होती है। खुले मुंह की पतीली में खोलता हुआ पानी भाप बनकर उड़ता रहता है और उसके तिरोहित होने में कोई अचंभे जैसी बात मालूम नहीं पड़ती, पर जब उसी को कड़े ढक्कन में बंद कर दिया जाए तो फैली हुई भाप उस बर्तन को फाड़कर भयंकर विस्फोट कर सकती है। स्टोव और प्रेशर कुकर फटने से दुर्घटना इसी निरोध का परिणाम होती है। इंद्रिय निग्रह और मनोनिग्रह का महात्म्य इसी आधार पर बताया जाता है।
ब्रह्मचर्य की महत्ता का रहस्य यही है कि ओजस को निम्नगामी अधःपतन से रोककर ऊर्ध्वगामी बनाया जाता है। उस शक्ति को गंदी नाली में बखेरने की अपेक्षा मस्तिष्कीय चेतना में किया जाता है तो ब्रह्मलोक जगमगाने लगता है। यह निरोध का चमत्कार है। योगाभ्यास और तपश्चर्या की पृष्ठभूमि, ऑडियो सेवन। तप साधना का दूसरा पक्ष है मंथन। समुद्र मंथन ही वह पौराणिक आख्यायिका सर्वविदित है, जिसमें देवदानवों ने मिलकर समुद्र मथा था और चौदह बहुमूल्य रत्न पाए थे। जीवन एक समुद्र है, इसमें इतनी रत्न रत्न राशि भरी पड़ी है जिनकी संख्या सीमित नहीं कही जा सकती। सिद्धियों और रिद्धियों की गणना अमुक संख्या में की जाती है, पर वह बालकों की अपनी अनुभूति भर है। जिसने खोजा उसने उतना पाया बताया। समुद्र बहुत विस्तृत है, बच्चे इसमें कितना घुस सके और कितना पा सके, इतने भर से यह अनुमान लगाना उचित नहीं कि समुद्र की समग्र संपदा इतनी स्वल्प ही है। जीवन सिंधु में से श्रेष्ठ रत्नों को निकालने के लिए सामान्य से अधिक पुरुषार्थ एवं साहस की आवश्यकता पड़ती है। इसका जागरण और विकास तप साधना के माध्यम से हो सकता है, होता है। जो इन्हें विकसित कर लेता है वह जीवन की बहुमूल्य संपदाओं का स्वामी बन जाता है, महामानव बन जाता है। प्रखरता का अभाव मनुष्य को सब प्रकार संपन्न होते हुए भी दीनहीन ही बनाए रहता है। इस तथ्य के अनेक प्रमाण सामान्य जीवन क्रम में देखे जा सकते हैं। कई व्यक्ति शारीरिक दृष्टि से समर्थ और मानसिक दृष्टि से सुयोग्य होते हैं, पर साहस का अभाव होने से वे कोई महत्वपूर्ण कदम नहीं उठा पाते। शंका कुशंकाओं से ग्रस्त रहने, आपत्तियों की, असफलताओं की संभावना उन्हें पग पग पर डराती रहती है। थोड़ी सी कठिनाई अपने पर डरे घबराए दिखाई पड़ती है। ऐसे व्यक्ति प्रगति के उपयुक्त अवसर सामने होते पर भी उन्हें गंवाते और गई गुजरी स्थिति में आजीवन पड़े रहते हैं। इसके विपरीत साहसी व्यक्ति स्वस्थ शिक्षा, साधन एवं उपयुक्त अवसर न होने पर भी दुस्साहस भरे कदम उठाते हैं और आश्चर्यचकित करने वाली सफलताएं प्राप्त करते देखे जाते हैं। ऐसे ही दुस्साहसी व्यक्ति इतिहास के पृष्ठों पर अपना नाम अमर करते देखे जाते हैं। किसी भी क्षेत्र की महत्वपूर्ण सफलताएं पाने के लिए ऐसे ही साहसिक मनोभूमि का होना आवश्यक है।
जीवन के हर क्षेत्र में पग पग पर संघर्ष की आवश्यकता होती है। प्रस्तुत कठिनाइयों को चीरते हुए ही प्रगति संभव होती है। नाव पानी को चीरते हुए आगे बढ़ती है। मकान बनाने का कार्य नींव खोदने से आरंभ होता है। खेत को बोने से पहले उसे जोतना पड़ता है। अनेक योनियों में भ्रमण करते हुए जीव जिन पशु प्रवृत्तियों का अभ्यस्त होता है, उन्हें घटाए हटाए बिना मानवीय गरिमा के अनुरूप गुण कर्म स्वभाव उपार्जित नहीं किया जा सकता। आंतरिक अवांछनीयताओं को हटाकर उस स्थान पर उत्कृष्टताओं की स्थापना करने के प्रयोग को साधना कहते हैं। यह साहसिकता के बिना किसी भी प्रकार संभव नहीं। बाहरी शत्रुओं से लड़ने के लिए जितना युद्ध कौशल चाहिए, उतना ही शौर्य, साहस अपने भीतर घुसे हुए काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर जैसे आत्मशत्रुओं से लड़ने और परास्त करने के लिए आवश्यक होता है। दुर्बल मनः स्थिति के लोग अपनी भीतरी कमजोरियों को जानते हैं, उन्हें हटाना चाहते हैं, पर साहस के अभाव में उनके साथ लड़ने का पराक्रम प्रदर्शित नहीं कर सकते। फलतः आत्मसुधार एवं आत्मनिर्माण का प्रयोजन पूरा कर सकना उनसे बन ही नहीं पड़ता। अपने को असहाय अनुभव करते हैं और थक कर प्रयत्न ही छोड़ बैठते हैं। बाहरी युद्ध जीतने के भौतिक लाभ हैं, किंतु आंतरिक युद्ध में जीतने से तो विभूतियों का इतना बड़ा भंडार हाथ लगता है जिसे पाकर मनुष्य जीवन सच्चे अर्थों में सार्थक माना जा सकता है। साधना को संग्राम कहा गया है। साधना समर शब्द का अध्यात्म विज्ञान में बार बार उल्लेख होता है। देवासुर संग्राम के अनेकानेक प्रसंग पौराणिक उपाख्यानों में आते हैं। यह अलंकारिक रूप मनुष्य जीवन के अंतरंग और बहिरंग क्षेत्रों में सदा होते रहने वाले संघर्षों का ही चित्रण है। दुर्गा सप्तशती और गीता की पृष्ठभूमि इसी संघर्ष के आधार पर खड़ी है। भगवती दुर्गा द्वारा असुरों का संहार और कृष्ण द्वारा अर्जुन के माध्यम से महाभारत का आयोजन प्रकारांतर से इसी तथ्य की ओर इंगित करते हैं कि साधना समर के क्षेत्र में प्रवेश किए बिना उन अवरोधों से पीछा नहीं छुड़ाया जा सकता जो मनुष्य को दयनीय दुर्दशा में डालने रहने के लिए प्रधान रूप से उत्तरदायी हैं।
भगवान के अवतार के प्रसिद्ध प्रयोजन दिए हैं। पहला, अधर्म का उन्मूलन और दूसरा, धर्म का संस्थापना। अनाचार को निरस्त करके ही सदाचार की स्थापना हो सकती है। अस्तु, सिक्के के दो भागों की तरह उन्हें परस्पर पूरक एवं अविच्छिन्न भी कह सकते हैं। उद्यान को विकसित करने वाला माली जहाँ खाद पानी लगाता है, वहाँ निराई, गुड़ाई, छटाई, रखवाली जैसी कड़ाई भी बरतता है। आत्मोत्कर्ष के लिए जहाँ सत्प्रवृत्तियों का विकसित किया जाना, पुण्य प्रयोजनों को अपनाना अभीष्ट है, उतना ही दुष्प्रवृत्तियों को उखाड़ फेंकने के लिए तत्परता बरतना ही भी आवश्यक है। भगवान के अवतार इस दोहरी क्रिया प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए ही होते रहे हैं। व्यक्तिगत जीवन में भी प्रगति पथ पर बढ़ने वालों को इसी मार्ग का अवलंबन करना पड़ होता है। संक्षेप में इसे यूं कह सकते हैं कि जिसके अंतःकरण में भगवान की दिव्य ज्योति का अवतरण होगा, उसे अवांछनीयताओं के विरुद्ध लोहा लेने के लिए पराक्रम प्रदर्शित करना होगा और सत्प्रवृत्तियों के अभिवर्धन में जुटना होगा। यह दोनों ही प्रयोजन जिस आंतरिक साहस द्वारा संपन्न होता है, उसी को आत्मबल कहा गया है। तप साधना का एक उद्देश्य आत्मबल का उपार्जन भी है। कुविचार मस्तिष्क पर छाए रहते हैं और शरीर को अकर्म करने की आदत पड़ी होती है। यदि पुराने अभ्यासों को काटा उखाड़ा ना जाए तो फिर उत्कर्ष के लिए आगे बढ़ चलना कैसे बन पड़ेगा। स्पष्ट है कि कुविचारों को सद्विचारों से ही निरस्त किया जा सकता है। कांटे से कांटा निकालने और विष से विष को मारने की उक्ति प्रसिद्ध है। मस्तिष्क में यदि कामुकता के विचार उठते रहते हैं तो उनके काटने का एक ही उपाय है कि ब्रह्मचर्य के पवित्र दृष्टिकोण के समर्थक विचारों को मस्तिष्क में जमा किया जाए। इस मार्ग पर चलने वाले हनुमान, भीष्म, शंकराचार्य, दयानंद आदि महामानवों के चरित्रों का चिंतन किया जाए। उस पक्ष के समर्थन वाले तर्क, तथ्य, प्रमाण, उदाहरणों को पर्याप्त मात्रा में स्वाध्याय, मनन आदि की सहायता से संग्रह किया जाए। उन पर बार बार गहराई से विचार किया जाए। कामुकता तथा शालीनता के दोनों पक्षों को अपनी अपनी बात के समर्थन का अवसर देकर यदि विवेक द्वारा निष्पक्ष न्यायाधीश की तरह फैसला करने का अवसर दिया जाए तो पुराने अवांछनीय चिंतन अभ्यास को आसानी से काटा जा सकता है। शारीरिक दुष्प्रवृत्तियों के संबंध में भी यही बात है। नशा, व्यसन, आलस्य जैसे दुर्गुणों से निपटना कठोर संकल्प एवं दृढ़ निश्चय से ही संभव हो सकता है।
व्यक्तित्व का कायाकल्प कर सकने वाले व्यक्ति ही सच्चे अर्थों में शूरवीर कहे जाते हैं और उन्हीं को भौतिक जगत के प्रत्येक दिशा में बढ़ चलने का द्वार खुला मिलता है। अंडा तब फूटता है जब उसके भीतर के बच्चे की अंतः चेतना उस परिधि को तोड़कर बाहर निकलने की चेष्टा करती है। प्रसव पीड़ा और प्रजनन की घड़ी तब आती है जब गर्भस्थ शिशु की चेष्टा उस बंधन को तोड़कर मुक्ति पाने की आतुर चेष्टा में संलग्न होती है। इन शिशुओं के संकल्प गिरे पड़े हों तो वे भीतर ही सड़ गल कर नष्ट हो जाएंगे। प्रगति के लिए पराक्रम और अवांछनीयताओं के विरुद्ध संघर्ष का शौर्य साहस अपनाकर ही किसी को उत्कृष्ट स्तर तक बढ़ चलने का अवसर मिलता है। पराक्रम विहीन व्यक्ति को प्रतिपक्षी शक्तियां नष्ट भ्रष्ट करके रख देती हैं। भगवान बुद्ध ने यूं अपने समय के अनाचार से शूरवीरों की तरह लड़ाई लड़ी थी, पर पीछे उनके अनुयायियों ने बौद्ध धर्म का एक सरल पक्ष ही ध्यान में रखा, अहिंसा। यह भुला दिया गया कि आक्रमणकारी हिंसा की दुष्टता से लोहा लिए बिना अहिंसा की रक्षा नहीं हो सकती। हुआ भी यही। अहिंसा की आड़ में कायरता ने अड्डा जमा लिया। लोग जप तप का सरल आश्रय तो पकड़े रहे, पर अनीति से जूझने की प्रखरता को व्यर्थ समझने की एकाकी दृष्टि अपनाते रहे। मध्य एशिया के लुटेरों ने इस दुर्बलता को समझा और वे भारत पर चढ़ दौड़े। शौर्य गंवा देने पर वे बहुसंख्यक और साधन संपन्न होते हुए भी थोड़े से लुटेरों का सामना न कर सके और पराधीनता के पाश में जकड़ गए। हमारी हजार वर्ष की गुलामी आक्रमणकारियों की वरिष्ठता का नहीं, हमारी आंतरिक दुर्बलता का काला पृष्ठ है, जिसे एकांगी अहिंसा वृत्ति को अपनाकर भीरुता एवं कायरता के रूप में स्वभावगत बना लिया गया था। पराक्रम गंवा बैठा जाए तो मक्खी, मच्छर, खटमल, पिस्सू, चूहे एवं शरीर में घुसे अदृश्य रोग कीटाणु तक अपने अस्तित्व के लिए खतरा बनकर खड़े हो जाएंगे। चोर, उचक्के, गुंडे, ठग, आतताई अपने ही इर्द गिर्द भरे पड़े रहेंगे और उन्हें जब दुर्बलता का पता चलेगा तो अति उत्साहपूर्वक आक्रमण करने के लिए टूट पड़ेंगे। प्रगति के लिए ना सही, आत्मरक्षा तक का उद्देश्य बिना प्रचंड पराक्रम विकसित किए संभव नहीं हो सकता। पराक्रम प्राण का गुण है, इसी को पुरुषार्थ भी कहते हैं। प्राणवान पुरुषार्थी को ही पुरुष कहा गया है।
नर और पुरुष में अंतर है। पुरुष शब्द पुरुषार्थी नर और नारी दोनों के ही अर्थ में प्रयुक्त होता है, इसलिए महापुरुष शब्द के अंतर्गत महान नारियों की भी गणना होती है। यदि ना ऐसा ना होता तो महान नारियों की उपेक्षा भावना ही समझी जाती, अन्यथा महापुरुष की तरह महानारी का भी उल्लेख इतिहास, पुराणों एवं शास्त्रों में रहा होता। आत्मबल इसी आंतरिक ऊर्जा का नाम है जो मनुष्य को भौतिक और आत्मिक क्षेत्र में प्रबल पुरुषार्थ और अनुपम साहस का संचार कर देती है। आत्मबलहीन मनुष्य कोई भी कड़ा कदम उठाने में झिझकता है। सांसारिक प्रगति हो या आध्यात्मिक प्रगति, दोनों ही स्थितियों में उसकी आवश्यकता पड़ती है। तपस्वी व्यक्ति में सहज क्रम से ही उसका विकास होता चलता है। कठिनाइयों से भयभीत होने की अपेक्षा तपस्वी उन्हीं से उन्हीं में रस लेने लगता है। उस स्थिति में साधक किसी भी सफलता की उचित कीमत चुकाकर उसका अधिकारी बनने की स्थिति में अपने आप को पाता है। चेतना का उच्च स्तरीय प्रशिक्षण देना योग समझा जाए और क्रियाकलाप में सुव्यवस्था का आरोपण तप माना जाए। इसके लिए कई तरह के लिए प्रयोगात्मक अभ्यास करने पड़ते हैं। पहलवान बनने के लिए अखाड़े में जाकर छोटी-छोटी कसरतों का सिलसिला शुरू करना पड़ता है। कसरतों की खिलवाड़ और दंगल में कुश्ती पछाड़ कर यशस्वी बन होना दोनों अलग स्थितियां हैं, पर दोनों का परस्पर घनिष्ठ संबंध है। दंगल में कुश्ती पछाड़ना बड़ा ही गौरव की बात समझी जाती है। उसके सामने अखाड़ों में सामान्य कसरत नगण्य लगती है, किंतु समझदार व्यक्ति जानते हैं कि दंगल की कुश्ती पछाड़ने की स्थिति तक उन्हीं खिलवाड़ जैसे अभ्यासों के माध्यम से पहुंचा जाता है। इस प्रकार जीवन की लौकिक पारलौकिक सफलताएं प्राप्त करने की क्षमता मनुष्य तप साधना द्वारा अर्जित करता है। पौराणिक उपाख्यानों से लेकर वर्तमान काल के महापुरुषों तक के जीवन की अद्भुत सफलताओं के पीछे किसी न किसी तप साधना के आधार की झलक पाई जा सकती है। हम भी उसे जीवन में अपनाकर क्रमशः अधिकाधिक प्रगति के अधिकारी बन सकते हैं।